बोलिए सिया रामचंद्र भगवान की जय, बोलिए बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की जय, बोलिए Pankaj sir की। वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है क्या बोलना है। हाँ तो मेरे प्यारे लॉलीपॉप, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं साइंस का चैप्टर 11 है ना, यानी अध्याय 11 जिसका नाम है विद्युत। तो अभी मैं पढ़ने वाला हूँ विद्युत, ये हमारा रहेगा one shot, ठीक है। तो इस video में चलिए इस चैप्टर को समाप्त करते हैं और मैं आपको बता दूं कि इसके पाठ के जो प्रश्न हैं यानी अभ्यास के प्रश्न, पेज के प्रश्न, वो भी कराएंगे, सब कुछ कराएंगे और पीछे के जितने भी सारे चैप्टर उन सबके कराते आ रहे हैं, है ना, पाठ के भी प्रश्न, है ना। तो कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, तो चलिए शुरू करें। हाँ शुरू करते हैं। आप पीछे जितने भी सारे चैप्टर सबको खत्म कर दिए हैं, प्लेलिस्ट में जा करके देख लेना या लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां से आप लोग जा करके देख लेना, ठीक है। तो शुरू करें, आइए शुरू करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं विद्युत आवेश के बारे में, यानी इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में, ठीक है ना। तो इसका डेफिनेशन क्या लिखा मैंने कि किसी पदार्थ का वह गुण, कोई पदार्थ है उसका वह गुण जिसके कारण उसमें विद्युत तथा चुंबकीय प्रवाह उत्पन्न होते हैं, विद्युत आवेश कहलाता है और इसे Q से प्रदर्शित करते हैं। स्मॉल की है, कहीं कहीं पे आप क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कैपिटल Q भी लेते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने उत्तर क्या लिखा कि किसी पदार्थ का वह गुण जिसके कारण उसमें विद्युत तथा चुंबकीय प्रवाह उत्पन्न होते हैं, विद्युत आवेश कहलाता है, है ना। जैसे कि आप आ, कलम ले लीजिएगा और सिर पर घिसिएगा, है ना। तो सिर पे घिसने के बाद और छोटे छोटे कागज के टुकड़े को आप जब उस पे मतलब चिपकाएंगे ना तो वो चिपक जाता है, उसे खींच लेता है। क्यों? क्योंकि उस पर आवेश हो जाता है, यानी आवेश चार्ज हो जाता है, आवेश उत्पन्न हो जाता है, ऐसे कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें आवेश उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। तो ये आपने समझ लिया। अब हम यहाँ पे जानते हैं भाई आवेश का फॉर्मूला क्या होता है। आवेश का फॉर्मूला समझने से पहले अगर आपसे कोई पूछे कि रे भैया आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है, तो आप क्या बोलेंगे, है ना। तो आवेश का एसआई मात्रक होता है कूलॉम, जिसे सी से दर्शाते हैं, ठीक है। एसआई मात्रक का मतलब क्या होता है? सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल नेशनल, है ना। कहने का मतलब अगर कोई भी चीज का एसआई मात्रक का नाम दिया गया है तो इंडिया में जो चीज पढ़ते हैं ना वही चीज पाकिस्तान में भी पढ़ेंगे, और वही चीज कहाँ पढ़ेंगे भाई, अमेरिका में भी पढ़ेंगे, कहीं भी इस विश्व के किसी भी क्षेत्र में चले जाओ तो यहाँ पे देख रहे जैसे कि आवेश का एसआई मात्रक कूलॉम है, तो दुनिया के किसी भी क्षेत्र में चले जाओ तो उसका एसआई मात्रक कूलॉम ही बोला जाएगा। किसका? तो आवेश का एसआई मात्रक, ठीक है। एसआई मात्रक का यही मतलब है, सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल।
विश्व के किसी भी कोने में चले जाओ तो यही बोलेंगे, है ना। जैसे कि कार्य, कार्य का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, जूल। तो कहीं भी चले जाओ तो वही बोलेंगे, जूल ही बोलेंगे, ठीक है, समझ रहे हैं ना। तो ये आपने समझ लिया। अब वही बात है, जैसे आलू प्याज कांदा अलग अलग क्षेत्र में जाएंगे तो अलग अलग नाम बोल देते हैं, समझ रहे हैं ना। तो वो ऐसा ही मात्रक नहीं हुआ, समझे, क्लियर, कोनो दिक्कत नहीं ना दिक्कत। चलिए, तो अब ये आपने समझ लिया मेरे भाई। अब आवेश बराबर हम आपसे अगर पूछेंगे कि आवेश का फॉर्मूला क्या होता है तो आप क्या बताएंगे? तो आप बताएंगे कि आवेश बराबर होता है एन ई। क्यों हमारे पास आवेश है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप कैपिटल क्यू लेंगे या स्मॉल क्यू लेंगे, ठीक है, दोनों चलता है। तो आवेश बराबर होता है एन ई। अब कहेंगे सर एन क्या है, ई क्या है? एन जो होता है ना, किसी पदार्थ में इलेक्ट्रॉन की संख्या है, किसी पदार्थ में इलेक्ट्रॉन की संख्या, मान लो कि किसी पदार्थ में 10 इलेक्ट्रॉन है तो उसका आवेश आपको ज्ञात करना है, तो कैसे ज्ञात करेंगे? तो इस फॉर्मूले की मदद से ज्ञात करेंगे। तो एन आपने समझ लिया कि किसी पदार्थ में इलेक्ट्रॉन की जो संख्या है वो होता है एन दर्शाता है, उसको क्या करता है, एन दर्शाता है। ई क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है। ई क्या होता है, इलेक्ट्रॉन। लेकिन ई क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है वहां पे, तो एक इलेक्ट्रॉन यहां पे देख लीजिएगा कि एक इलेक्ट्रॉन में कितने आवेश होते हैं, है ना। तो याद रखिएगा 1.6 गुने 10 टू दी पावर 19, है ना, कूलॉम होते हैं। ओके, एक इलेक्ट्रॉन पे इतने आवेश होते हैं। क्लियर, आपने समझ लिया? हाँ भाई समझ लिया। तो मान लो कि अगर आपको कह दिया जाए कि किसी पदार्थ में 5 इलेक्ट्रॉन है तो उसके आवेश आपको ज्ञात करना है, तो कैसे ज्ञात करेंगे? तो कोई पदार्थ है उसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है, 5 है, मतलब n बराबर हो जाएंगे 5। क्लियर। और कहेगा कि उसका आवेश ज्ञात करो, मतलब Q ज्ञात करो, तो Q बराबर फॉर्मूला लगाएंगे एन ई। तो आप देख रहे हैं एन की संख्या कितने है, 5, तो 5 और गुने में इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन की बात हो रही, तो एक इलेक्ट्रॉन पे आ, मतलब कितने आवेश होते हैं, इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन पे तो इतने आवेश होते हैं। तो ये वाला पूरा का पूरा हम यहाँ पे डाल देंगे ई के जगह पे, है ना। ये पूरा का पूरा कितना है, 1.6, है ना, 1.6 लिख, 1.6 गुने 10 टू दी पावर 19 कूलॉम, बस इसमें गुना कर दो निकल जाएगा आवेश। ठीक है, मान लो कि किसी पदार्थ में, किसी पदार्थ में दस इलेक्ट्रॉन है तो n के जगह पे 10 हो जाएगा, यानी n के जगह पे 10 हो जाएगा। उसके बाद आवेश ज्ञात करना रहेगा तो ज्ञात कर लो, 10 गुने में ये वाला पूरा का पूरा पार्ट लिख दो यहाँ पे, है ना। किसी पदार्थ में 12 इलेक्ट्रॉन है, है ना, किसी पदार्थ में मान लो कि 12 इलेक्ट्रॉन है तो n के जगह पे 12, 12 गुने में ये पूरा का पूरा रख दो, बस हो गया आंसर, निकल गया आवेश। क्लियर। तो ये आपने समझ लिया कि आवेश कैसे निकाला जाता है। यहां तक कोनो हवट खुजली, पेट में दर्द, माथा दर्द ना ना। चलिए आगे बढ़े। हेलो हेलो हेलो, ठीक बा, आगे बढ़ते हैं, रिमोटवा ले लेते हैं। है तो गो के मुंह में तो हवे नहीं है कर झुंगरा कहीं के। आगे बढ़ते हैं, चलो अब हम क्या करें, आगे है अगला टॉपिक है विद्युत आवेश का, कि विद्युत आवेश आखिर कितने प्रकार के होते हैं। तो मैंने लिखा कि विद्युत आवेश जो होते हैं ना दो प्रकार के होते हैं। विद्युत आवेश कितने प्रकार के? दो प्रकार के, है ना, दो प्रकार के। कौन कौन? तो धन आवेश और ऋण आवेश होते हैं। धन आवेश के बारे में जान लेते हैं और ऋण आवेश के बारे में, दोनों के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। धन आवेश, कांच की छड़ है ना, कांच की छड़ को जब रेशम के धागे से रगड़ा जाता है तो इससे प्राप्त आवेश को क्या कहते हैं? धन आवेश। धन आवेश किसे कहते हैं भाई? तो याद रखना, कांच की छड़ को जब रेशम के धागे से रगड़ा जाता है, कोई कांच की छड़ है वो मैं आपको दिखा देता हूं, जैसे यहाँ पे देखो, मान लो, अरे हाँ, जैसे ये कांच की छड़ है, क्या ये कांच की छड़ है, है ना, और इसको क्या है, रेशम की धागे से अगर रगड़ा जाएगा तो उस पे जो उत्पन्न आवेश होंगे वो क्या कहलाएंगे? धन आवेश कहलाएंगे, ठीक है। तो ये आपने समझ लिया कि धन आवेश किसे कहते हैं, ठीक है। अब ऋण आवेश के बारे में जान लेते हैं। ऋण आवेश क्या है? एवोनाइट की छड़, एवोनाइट की छड़ को ऊन के धागे से रगड़ा, ऊन की धागे से रगड़ा जाता है तो इस प्रकार प्राप्त आवेश को क्या कहते हैं? ऋण आवेश कहा जाता है। क्लियर? अगर एवोनाइट के छड़ को अगर ऊन के धागों से, क्या है कि ऊन के धागों से रगड़ा जाता है तो भाई इसे प्राप्त जो आवेश होगा उसे हम क्या कहते हैं? ऋण आवेश कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख लो, ये एवोनाइट का छड़ है, ठीक है, इसमें क्या होता है, सल्फर की मात्रा 25% होती है, ठीक है। ये एक हार्ड रबर होता है, क्या होता है ये? हार्ड एक रबर होता है, इसको आप कहीं देखे होंगे, ठीक है, ओके। ये प्राकृतिक में, प्राकृतिक रूप से ये प्राप्त होता है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। तो ये आपने देख लिया, एवोनाइट का छड़ हो गया, है ना, इसको बैटरी में भी यूज करते हैं। अच्छा, ये आपने समझ लिया। अब हम क्या करते हैं, अगला टॉपिक को समझते हैं मेरे भाई। लगता है रिमोटवा ठीक से धराधर काम नहीं करता। ये आपने समझ लिया कि धन आवेश और ऋण आवेश क्या होता है, ठीक है। अब क्या समझने वाले हैं, अब इसमें समझने वाले हैं कि इलेक्ट्रॉनों की अधिकता से क्या होता है। इलेक्ट्रॉन की अगर अधिक, इलेक्ट्रॉन अधिक मात्रा में है तो क्या होगा, ऋण आवेश उत्पन्न होगा, है ना। तो इलेक्ट्रॉनों की अधिकता से क्या होता है, ऋण आवेश उत्पन्न होता है। वही हम बात कर ले कि इलेक्ट्रॉनों की कमी के कारण क्या होता है, धन आवेश उत्पन्न होता है। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि ऋण आवेश कब उत्पन्न होता है और धन आवेश कब उत्पन्न होता है, तो आप इसको देख करके आप बता सकते हैं, ठीक है। ये टॉपिक आपने समझ लिया, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक क्या हमारे पास है, अगला टॉपिक है यहाँ पे देख सकते हैं vidyut dhara. लो भैया, vidyut dhara आखिर हम कहते किसे हैं, है ना, बड़ा सिंपल है, है ना। किसी तार में या किसी चालक तार में, है ना, इलेक्ट्रॉन का धराधर बहना, है ना, vidyut dhara कहलाता है।
है ना। किसी चालक तार में इलेक्ट्रॉन का धराधर बहना विद्युत धारा कहलाता है, सिंपल, है ना। या फिर आइए हम परिभाषा ऐसे भी लिखे हैं कि जब किसी चालक से विद्युत आवेश बहता है, जब किसी चालक से, चालक का मतलब जो विद्युत का सुचालक हो, मतलब जिसमें बिजली बह सके, ठीक है, तो जब किसी चालक से विद्युत आवेश बहता है तो हम कहते हैं कि चालक में विद्युत धारा है। दूसरे शब्द में डिफिनेशन मैंने लिखा कि विद्युत आवेश के बहाव को विद्युत धारा कहते हैं, या इसे ऐसे कह सकते हैं कि विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को क्या कहते हैं, विद्युत धारा कहते हैं। ऐसे भी इसका उत्तर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। विद्युत धारा का, विद्युत धारा को हम किससे दर्शाते हैं, तो आई से दर्शाते हैं मेरे भाई। किससे दर्शाते हैं, आई से दर्शाते हैं। और विद्युत धारा बराबर फॉर्मूला क्या होता है, क्यू अपॉन टी होता है। विद्युत धारा बराबर फॉर्मूला क्या होता है, क्यू अपॉन टी होता है। क्यू हमारे पास आवेश है, टी हमारे पास क्या है, समय है, है ना, क्या होता है, समय होता है। विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है मेरे भाई, तो एम्पियर होता है, जिसे हम ए से दर्शाते हैं, है ना। विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। और एक एम्पियर में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक एम्पियर में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो सिक्स पॉइंट यानी सिक्स दस छह दशमलव दो पांच गुने ten to the power eighteen electron होते हैं, ठीक है, एक एम्पियर में। अगर मान लो कि किसी को एक एम्पियर का झटका लगा, है ना, इसका मतलब उसके शरीर में कितने इलेक्ट्रॉन चल गए, तो इतने, ये सारे के सारे पूरे इलेक्ट्रॉन चल गए, एक सेकंड के अंदर चला जाता है, समझ रहे हैं ना, ये पूरे के पूरे इलेक्ट्रॉन चल जाते हैं। तो देख रहे हो कि एक एम्पियर का झटका लगेगा तो थोड़ा हो सकता है धीरे से लगेगा, है ना, इसे खींच लेगा। दस एम्पियर का, बीस एम्पियर का ऐसे झटका लगे तो मारेगा धड़ाम धड़ाम उसको, है ना, समझ रहे हैं ना। तो ये आपने समझ लिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं, आगे लेते हैं यहाँ पे कि परिपथ में विद्युत धारा मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं। जैसे हम परिपथ बनाते हैं, है ना, तो परिपथ में विद्युत धारा को मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग करते हैं, है ना। तो यहाँ पे देख लो भाई, वो कौन सा यहाँ पे चित्र देख लो, कभी देखे होंगे, है ना, इसको देखे होंगे, देखे ही होंगे, ठीक है। तो आपने देख लिया किसको हम यूज करते हैं, अमीटर को, या कहीं कहीं आमीटर लिखा रहता है, ठीक है, अमीटर को हम यूज करते हैं या एमीटर कह लो, ठीक है, इसका हम यूज करते हैं। तो विद्युत धारा मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं, एमीटर कहते हैं। ऑब्जेक्टिव ऐसे पूछा जाता है कि विद्युत धारा मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं, एमीटर कहते हैं। या एमीटर किसे कहते हैं, तो विद्युत धारा मापने वाले यंत्र को एमीटर कहते हैं, ऐसे कह सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ये आपने देख लिया एमीटर। माप, ये मापेगा किस किस में, है ना, कौन कौन से यूनिट में, तो एम्पियर में मापेगा, मिली एम्पियर में मापेगा, और फिर उसके बाद माइक्रो एम्पियर में मापेगा, ठीक है, इन सभी में मापता है। इसको जोड़ा किस क्रम में जाता है, तो जोड़ा जाता है श्रेणी क्रम में। मैं आपको बता दूं, एक वोल्ट मीटर एक ऐसा उपकरण है जिसे समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, बाकी के जितने भी उपकरण है उसे श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। कोई कहेगा बैटरी को किस क्रम में जोड़ा जाता है, तो श्रेणी क्रम में। सेल को किस क्रम में जोड़ा जाता है, श्रेणी क्रम में। एक चीज याद रखना, वोल्ट मीटर को मात्र, वोल्ट मीटर एक ऐसा है जो विद्युत परिपथ में क्या होता है, समांतर क्रम में जुड़ता है। बाकी के जितने भी इलेक्ट्रॉन है सब, जितने भी यंत्र है सब किसमें जोड़ा जाता है भाई, तो श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। वो आगे हम आपको बताएंगे, ठीक है। ये आपने देख लिया, एक एम्पियर बराबर हम आपको बता दिए कि इतने इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, ये आपने समझ लिया। आगे बढ़े, आगे हम देखते हैं यहाँ पे विद्युत परिपथ। लो भैया, विद्युत परिपथ आखिर कहते किसे? हमने देखा कि विद्युत परिपथ में है ना, विद्युत धारा मापने वाले युक्ति को क्या कहते हैं, तो वो मैंने आपको बता दिया। तो भाई विद्युत परिपथ क्या है? विद्युत परिपथ क्या है? किसी विद्युत धारा के सतत तथा बंद पथ को क्या कहते हैं? विद्युत परिपथ कहते हैं। ये आपने समझ लिया विद्युत परिपथ किसे कहते हैं। जैसे कि ये आप डायग्राम देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने बल्ब लगा दिया है ना, यहाँ पे बैटरी लगा दिया, ओके, उसके बाद यहाँ पे स्विच लगा दिया है ना, और ये सर्किट, ये तार उर लगा दिया हमने, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अगर स्विच ऑन है यहाँ पे तो ये हमारे पास परिपथ है, विद्युत परिपथ है। स्विच को ऑफ कर दिया जाए तो वो उस रूप में नहीं कहलाएगा, ठीक है, वो विद्युत परिपथ नहीं कहलाएगा। ऑन होना चाहिए सब कुछ, जैसे लाइट जलता है, है ना, तो हम जोड़ देते हैं बिजली से, है ना। तो यहाँ पे जैसे बल्ब है तो बैटरी से लगा दिए, है ना, उधर स्विच लगा दिए, तार लगा दिए, तो ये क्या है, विद्युत परिपथ हुआ, ये विद्युत परिपथ बना, है ना। तो ये आपने समझ लिया विद्युत परिपथ के बारे में, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। अच्छा उदाहरण एक आ गया न्यूमेरिकल, इस न्यूमेरिकल को हम क्या करेंगे मेरे भाई, हेलो हेलो, तो सॉल्व करेंगे, ठीक है। न्यूमेरिकल क्या कहता है कि वि, किसी विद्युत बल्ब के तंतु में, किसी विद्युत बल्ब के तंतु में 0.5 एम्पियर विद्युत धारा 10 मिनट तक प्रवाहित होती है, यानी 10 मिनट तक बहती है। तो विद्युत परिपथ से प्रवाहित विद्युत आवेश का परिमाण ज्ञात कीजिए, यानी Q आपको ज्ञात करना है। हम कैसे ज्ञात करेंगे, तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे हल। मैंने लिखा यहाँ पे हल। अब हल लिखने के बाद देखो, सबसे पहले विद्युत बल्ब के तंतु में 0.5 एम्पियर विद्युत धारा है ना, तो विद्युत धारा कितने हैं मेरे भाई, है ना, विद्युत धारा, विद्युत धारा है ना, विद्युत धारा यानी आई, तो आई हमारे पास कितने हैं, तो जीरो दशमलव पाँच एम्पियर है। एम्पियर क्यों लगा है, क्योंकि विद्युत धारा का ऐसा ही मात्रक एम्पियर होता है, है ना, उसका यूनिट लगाना ही पड़ता है। और 10 मिनट है मतलब समय, समय कितने हमारे पास यहाँ पे लिख लेते हैं, समय यानी टाइम, टाइम हमारे पास दिया गया 10 मिनट। तो भाई ये 10 मिनट है, तो मिनट का यहाँ कोई रोल ना होता, इसे हमें सेकंड में बदलना पड़ेगा। तो 10 मिनट को सेकंड में बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा, 60 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो 60 दाएं के 600, 600 क्या हो जाएगा, सेकंड होगा, है ना।
क्लियर? तो छह सौ सेकेंड हो गया हमारे पास। ये आ गया, समय हमारे पास है, विद्युत धारा हमारे पास। अब Q यानी आवेश निकालना है। हम क्या करेंगे, Q बराबर यानी आवेश बराबर क्या लिखेंगे, तो विद्युत धारा गुने में समय होता है, इस बात को ध्यान रखना। अब Q बराबर लिख देंगे, विद्युत धारा हमारे पास जीरो दशमलव पाँच एम्पियर है ना, और गुने में आ, समय हमारे पास कितना है 600, तो 600 सेकेंड है तो सेकेंड लिखेंगे, है ना। अब हम क्या करेंगे, दशमलव हटाएंगे तो बट्टे में क्या होगा हमारे पास, दशमलव के बदले एक और दशमलव एक संख्या तो एक जीरो। अब यहाँ से काटने वाला है तो काटो, ई जीरो से जीरो कट गया, अब बचा साठ और बचा पाँच, साठ पंचे तीन सौ, तो हमारे पास तीन सौ आ गया। हम निकाले आवेश, और आवेश का ऐसा मात्रक क्या होता है, कुलोम, तो कुलोम के लिए यहाँ पे सी लगा देंगे, ये हमारे पास आ गया तीन सौ कुलोम, ये आंसर आ गया। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं? दिक्कत मेरे भाई। तो आपने इस प्रश्न को सॉल्व कर लिया। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे अब देखते हैं भाई इलेक्ट्रॉन का बहाव, इलेक्ट्रॉन कैसे बहता है। कोई पूछेगा कि इलेक्ट्रॉन कैसे बहता है, तो याद रखना हमेशा इलेक्ट्रॉन जो होता है ना निगेटिव से पॉजिटिव की ओर जाता है। क्या करता है, निगेटिव से क्या होता है, पॉजिटिव की ओर चला जाता है। इलेक्ट्रॉन का बहाव कैसे होता है, तो निगेटिव से पॉजिटिव की ओर, है ना, याद रखना निगेटिव टू पॉजिटिव, है ना, ऐसे इलेक्ट्रॉन बहता है। लेकिन विद्युत धारा कैसे बहता है, तो विद्युत धारा जो होता है ना वो पॉजिटिव टू निगेटिव बहता है। सबसे पहले ये देखो इलेक्ट्रॉन का बहाव, इसका एक ही आंसर है निगेटिव टू पॉजिटिव। इलेक्ट्रॉन कैसे बहता है, तो निगेटिव से पॉजिटिव बहता है। तो ये शब्द वही लिखा गया है, इसमें कुछ कारण लिखे गया है, पढ़ लेते हैं कि इलेक्ट्रॉन बैटरी के ऋणात्मक टर्मिनल, मतलब ये माइनस वाले है ना, ऋणात्मक टर्मिनल पर ऋण आवेश के द्वारा प्रतिकर्षित होते हैं। प्रतिकर्षित का मतलब उसे दूर भेजते हैं, उसको भगाते हैं, है ना। ऋण आवेश के द्वारा क्या होता है, प्रतिकर्षित होते हैं। यहाँ कहता है ऋण ऋणात्मक टर्मिनल पर, टर्मिनल पर ऋण आवेश के द्वारा क्या होता है, प्रतिकर्षित होते हैं, मतलब इसको दूर भेजते हैं। तथा धन टर्मिनल पर, यहाँ जहाँ प्लस है, धन धन टर्मिनल पर धन आवेश पर क्या होता है, आकर्षित होते हैं, मतलब अपनी ओर खींचते हैं। तो ई माइनस वाले को क्या है, इलेक्ट्रॉन ये तो इधर भेजता है, प्रतिकर्षित होता है, तो इसको तो दूर भेजेगा, आई प्लस वाला क्या आकर्षित करता है, अपने अंदर खींचता है। इसीलिए क्या होता है कि हमारा जो इलेक्ट्रॉन का बहाव होता है ना वो निगेटिव से जाता है पॉजिटिव की ओर, क्योंकि ये आकर्षित करता है, अपने अंदर खींचता है, ये क्या करता है, प्रतिकर्षित करता है, ये दूर भेजता है, इसलिए, ठीक है, इसलिए निगेटिव टू पॉजिटिव बहता है, ठीक है। तो ये सब बता दिया, ऋण टर्मिनल से धन टर्मिनल की ओर प्रवाहित होता है। जब ये इलेक्ट्रॉन्स धन टर्मिनल तक पहुंचते हैं तो एक रासायनिक प्रतिक्रिया से वे बैटरी के, ये हमारे पास बैटरी है, ठीक है, तो बैटरी के अंदर स्थानांतरित हो जाते हैं और पुनः ऋण टर्मिनल पर आ जाते हैं। इस प्रकार इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है। तो इलेक्ट्रॉन का प्रवाह कैसे होता है ये आपने देख लिया। कभी कभी ऑब्जेक्टिव में पूछ दिया जाता है कि इलेक्ट्रॉन का प्रवाह कैसे होता है, निगेटिव टू पॉजिटिव या पॉजिटिव टू निगेटिव, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं, तो आप क्या मारेंगे, है ना। तो आपने देख लिया कि निगेटिव टू पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन का बहाव होता है, ठीक है। आइए हम आपको बता दें, जैसा कि आपने देखा कि इलेक्ट्रॉन का दिशा यानी इलेक्ट्रॉन का जो प्रवाह यानी बहता है निगेटिव टू पॉजिटिव बहता है, लेकिन विद्युत धारा की दिशा क्या होता है, पॉजिटिव टू निगेटिव होती है। अब आप कहोगे क्यों, इसका कारण क्या है? कारण यह है कि समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। प्रतिकर्षित समान आवेश, जैसे कि प्रतिकर्षित करने कहने का मतलब जैसे प्लस प्लस या माइनस माइनस, ये दोनों आवेश जो है एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेगा। ये दोनों आवेश क्या करेगा, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेगा, कहने का मतलब दूर भेजेगा। लेकिन असमान आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं, जैसे कि माइनस प्लस, है ना, या प्लस माइनस, ये दूसरे एक दूसरे को क्या करेंगे, ये दोनों के दोनों ये आकर्षित करेंगे। क्या करेंगे भाई, ये आकर्षित करेंगे, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना, आकर्षित करते हैं। तो ये आपने, यही कारण है, ठीक है। तो ये आपने समझ लिया। अब हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। आगे देख लेते हैं चालक के बारे में। ये टॉपिक आप पढ़ते ही आ रहे हैं, है ना, नीचे वाले क्लास से ही। चालक चालक क्या, चालक वे पदार्थ जो अपने से होकर विद्युत आवेश को आसानी से प्रवाहित होने देते हैं, क्या होता है, चालक कहलाते हैं। उदाहरण तांबा हो गया, सिल्वर हो गया, एल्यूमिनियम, जैसे तांबा, सिल्वर, एल्यूमिनियम, ये सब क्या है, चालक है। अपने अंदर से होकर विद्युत आवेश को क्या करता है, जाने देता है। इसलिए आगे बढ़ते हैं। चलो अब हम लेते हैं कुचालक के बारे में। वे पदार्थ जो अपने से होकर विद्युत धारा को प्रवाहित नहीं होने देते हैं, वे पदार्थ क्या कहलाते हैं, कुचालक कहलाते हैं। तो ये आपने समझ लिया मेरे भाई, है ना। जैसे कि रबर हो गया, प्लास्टिक हो गया, कांच हो गया, है ना, एबोनाइट हो गया, है ना। एबोनाइट का अक्षर मैंने भी पीछे बताया था ना, देखे थे ना, जिसमें सल्फर 25% मिलता है, है ना, वो प्राकृतिक रबर होता है, हार्ड रबर होता है, ठीक है। ये आपने देख लिया। आगे बढ़ते हैं। आगे अब हम देखेंगे, है ना, अब हमारे पास है विद्युत विभव और विभवांतर के बारे में जान लेते हैं। क्या है, विद्युत विभव और विभवांतर के बारे में जान लेते हैं। विद्युत विभव क्या है, इसको समझने के लिए सबसे पहली बात है कि अगर कोई धन आवेश है या ऋण आवेश है, जैसे कि ये हमारे पास आवेश है, मान लो क्या है, ये आवेश है, है ना, तो इस आवेश का जितना दूर तक प्रवाह रहेगा, ये जो आवेश देख रहे हैं, जितना दूर तक प्रवाह रहेगा उस प्रवाह को क्या कहेंगे, विद्युत आवेश कहेंगे। क्या कहेंगे, विद्युत आवेश कहेंगे। मान लो कि ये हमारे पास आवेश है और इसका प्रवाह इतना दूर तक है, मान लो ये सब इसका, इसके अंदर ये सब इसका प्रवाह है, तो ये सारे के सारे जो क्षेत्र है वो क्या कहलाएंगे, विद्युत क्षेत्र कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे, विद्युत क्षेत्र कहलाएंगे। इस बात को ध्यान रखना, ठीक है।
विद्युत क्षेत्र कहलाएंगे। अब हम समझते हैं, कहता है कि किसी इकाई धनावेश को अनंत से, किसी इकाई, मान लो कि कोई इकाई है, धनावेश को कहां से, अनंत से, है ना, इकाई धनावेश को अनंत से किसी बिंदु तक, किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है उसे उस बिंदु का विद्युत विभव कहते हैं। दूसरे शब्द में इसे ऐसे लिख सकते हैं, किसी इकाई धनावेश को अनंत से, है ना, अनंत से, है ना, अनंत से विद्युत क्षेत्र, अनंत से विद्युत क्षेत्र तक, विद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु तक लाने में किए गए कार्य को क्या कहेंगे, तो भाई हम क्या कहते हैं, विद्युत विभव कहते हैं, ऐसे कह सकते हैं। तो इसी डिफिनेशन के अकॉर्डिंग मैं क्लियर करता हूं। किसी इकाई धनावेश को अनंत से किसी बिंदु तक, मान लो कि ये अनंत से है, क्या है, अनंत से है, है ना, अनंत से किसी बिंदु तक, मान लो कि इस बिंदु तक, है ना, तो इस बिंदु तक लाने में किए गए कार्य, है ना, तो यहाँ पे मैं आपको बता, इस बिंदु तक क्या है, लाने में किए गए कार्य, दूसरा कलर नहीं है, है ना, लाने में, यहाँ तक लाने में, है ना, लाने में जो कार्य करना पड़ता है उसे उस बिंदु का क्या कहते हैं, विद्युत विभव कहते हैं। क्या कहते हैं, विद्युत विभव कहते हैं। तो ये आपने समझ लिया। विद्युत विभव को हम किससे दर्शाते हैं, वी से दर्शाते हैं, ठीक है। और विद्युत विभव, तो विद्युत विभव यानी V बराबर क्या होता है हमारे पास, तो कार्य लाने में जो कार्य लगता है, कार्य को हम क्या लिखते हैं, W से दर्शाते हैं, है ना, W से दर्शाते हैं और बट्टे में Q यानी आवेश। ये हमारे पास क्या होता है फॉर्मूला, V बराबर W बट्टा Q, है ना, ये हमारे पास हो गया। V हो गया विभव, है ना, W हो गया वर्क यानी कार्य, Q हमारे पास हो गया आवेश। W क्या होता है हमारे पास कार्य, कार्य का ऐसा मात्रक जूल, Q क्या होता है आवेश, है ना, और आवेश का ऐसा मात्रक क्या होता है भाई, यहाँ पे लिख देते हैं ऐसा मात्रक। इसका कार्य का ऐसा मात्रक क्या होता है, जूल होता है, जिसे जे से दर्शाते हैं, Q, और ये आवेश है ना, आवेश का ऐसा मात्रक क्या होता है, कुलोम, है ना। तो कुल मिला के अगर कहा जाए सबको तोड़ेंगे कि विभव या विभवांतर ऐसे कह सकते हैं, तो विभव का ऐसा ही मात्रक क्या होता है हमारे पास, है ना, देखो कहीं पे लिख दिए, दिखाई दिया, क्या बोलते हैं भाई, वोल्ट बोलते हैं, है ना। विभव का ऐसा मात्रक देखो इसे V से दर्शाते हैं, इसका ऐसा मात्रक क्या होता है, वोल्ट होता है। इस बात को ध्यान रखना, क्या होता है, वोल्ट होता है। क्लियर, ये आपने समझ लिया। तो विद्युत विभव को समझ लिया, अब विद्युत विभवांतर को समझ लेते हैं। विद्युत विभवांतर क्या होता है, तो यहां पे मैंने लिखा कि इकाई धनावेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने में, लाने आ, तक लाने ला, गलती लिख दी कि बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य को उस बिंदु के बीच के विभवांतर, उस बिंदु के बीच का विभवांतर कहते हैं। ठीक है, कहने का मतलब एक बिंदु ये है और एक बिंदु ये है, है ना। तो कहता है इकाई धनावेश को, है ना, इकाई धनावेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में ले जाने में किए गए कार्य उन दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर कहते हैं। ठीक है, ये आपने समझ लिया। विभवांतर को वोल्ट मीटर द्वारा मापा जाता है। विभवांतर को किस चीज से मापा जाता है मेरे भाई? वोल्ट मीटर, है ना, वोल्ट वोल्ट मीटर द्वारा मापा जाता है। वोल्ट मापी यहाँ पे लिखा गया है कि विभवांतर कहते हैं, विभवांतर को वोल्ट मापी द्वारा मापा जाता है। वोल्ट मीटर होना चाहिए, ठीक है, वोल्ट मीटर। ओके, चलो कोई दिक्कत नहीं, वैसे समझ गए आप। इसका एसआई मात्रक क्या होता है? वोल्ट होता है, है ना। विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रक वोल्ट। विभव या विभवांतर के एसआई मात्रक अगर आपसे पूछे तो क्या बोलेंगे? वोल्ट बोलेंगे। क्या बोलेंगे? वोल्ट बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, परिभाषा, विभवांतर की माप एक यंत्र द्वारा की जाती है जिसे हम क्या कहते हैं? वोल्ट मीटर कहते हैं। यहाँ पे लिख दिया हमने, है ना भाई। वोल्ट मीटर किसे कहते हैं? अगर ऐसे आपसे पूछा जाए तो याद रखना विभवांतर को मापने वाले यंत्र को वोल्ट मीटर कहते हैं। ये आपने समझ लिया। और वोल्ट मीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है? याद रखना वोल्ट मीटर को हमेशा समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। इसको समझ लेते हैं। देखो ये वोल्ट मीटर हमारे पास क्या है? ये वोल्ट मीटर है। और ये देखो ये क्या है? समांतर क्रम में जोड़ा है, ठीक है। श्रेणी क्रम में बाकी के जितने भी उपकरण होंगे वोल्ट मीटर के अलावा जितने भी उपकरण सब श्रेणी क्रम यानी एक सीधी लाइन में होंगे। जैसे आमीटर हो गया, कुंजी हो गया, है ना, यहाँ पे देख सकते हैं रेजिस्टेंस हो गया, है ना, उसके बाद बैटरी हो जाएगा, वो सब श्रेणी क्रम में जुड़ाएंगे। ये हमारे पास समांतर क्रम में, यहाँ भी वोल्ट मीटर क्या समांतर क्रम में है, ठीक है। तो श्रेणी क्रम समांतर क्रम में समझ लिए। अब हम क्या करेंगे, आगे बढ़ते हैं। चलो क्या दिक्कत है, अरे रिमोटवा कभी कभी काम नहीं करता है, मार मार के भुजिया बना देंगे, चलो तुम्हारा कोई काम नहीं है। अब हम क्या करते, ये हमारे पास क्वेश्चन क्या है, उदाहरण 11.2 क्या कहता है कि 12 वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच दो कूलम्ब आवेश को ले जाने में कितना कार्य किया जाता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो क्या होगा इसका आंसर? तो सबसे पहली बात है कि 12 वोल्ट विभवांतर, यहां पे लिखेंगे सबसे पहले हल, मैंने लिखा हल। अब 12 वोल्ट विभवांतर है, विभवांतर तो हम यहाँ पे लिख देते हैं विभवांतर कितना है मेरे भाई, 12 वोल्ट है, तो हम लिख देते हैं 12 वोल्ट। उसके बाद दो कूलम्ब आवेश है, तो यहाँ पे लिखते हैं आवेश। आवेश हमारे पास, आवेश को क्यू से दर्शाते हैं, आवेश हमारे पास क्या दो कूलम्ब है, तो दो कूलम्ब लिख देते हैं। तो आवेश को ले जाने में कितना कार्य किया जाता है ऐसा पूछा जा रहा है। कार्य, कार्य यानी W आपको कह रहा है ज्ञात करने के लिए। तो भाई W बराबर फॉर्मूला क्या होता है, हमने यहाँ पे लिख दिया है, क्या होता है, V गुने Q, मतलब विभवांतर गुने में आवेश होता है। V गुने में Q यानी विभवांतर गुने आवेश। तो V हमारे पास क्या है, 12 है वोल्ट, और गुने में Q क्या है, दो कूलम है। जब वो दूना गुना करेंगे बारह दूना चौबीस, चौबीस है ना, और वर्क है यानी कार्य है, कार्य का ऐसा मतलब क्या होता है, जूल होता है, तो जूल ये हमारे पास आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो आपने इस प्रश्न को समझ लिया। आगे बढ़ते हैं, आगे हम समझते हैं यहाँ पे सेल या बैटरी के बारे में, है ना। यह एक ऐसी युक्ति है जो किसी चालक के दो बिंदुओं के बीच विभवांतर को बनाए रखने में सहायता करता है, है ना। सेल या बैटरी क्या करता है, विभवांतर को बनाए रखने में सहायता करता है। अगर आपसे कोई पूछेगा कि विभवांतर को बनाए रखने में सहायता कौन करता है भाई, तो सेल या बैटरी, ठीक है। एक बार फिर से, यह एक ऐसी युक्ति है जो किसी चालक के दो बिंदुओं के बीच विभवांतर को, है ना, विभवांतर को बनाए रखने में सहायता करता है, ठीक है। सेल या बैटरी, कौन, सेल या फिर बैटरी। तो यहाँ पे देखो ये हमारे पास सेल है और ये हमारे पास बैटरी है। तो सेल या बैटरी का अब हम चित्र देख लेते हैं। ये हमारे पास क्या है, सेल है। कुछ इस तरीके का चित्र रहेगा तो ये सेल कहलाएगा, और इस तरीके का चित्र जो रहेगा ना वो हमारे पास क्या कहलाएंगे, बैटरी कहलाएंगे, और ये वाला हमारे पास क्या कहलाएंगे, सेल कहलाएंगे, ठीक है। तो ये आपने समझ लिया। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। बैटरी के बारे में देख लो, यहाँ पे डिफिनेशन लिख दिया कि दो या दो से अधिक सेलों के संयोजन से बने युक्ति को क्या कहते हैं, बैटरी कहते हैं, ठीक है। दो या दो से अधिक सेलों के संयोजन को, है ना, सेल मतलब दो या दो से अधिक सेल को जोड़ देंगे और जब जोड़ देते हैं उसके बाद क्या का रूप ले लेता है वो, बैटरी का रूप ले लेता है, ठीक है, है ना। तो ये आपने समझ लिया। आगे बढ़ते हैं, आगे अब जानते हैं चिन्ह के बारे में, ठीक है। जैसे कि सारणी ग्यारह दशमलव एक आपके बुक में होगा NCERT में, विद्युत परिपथों में सामान्यतः उपयोग होने वाले कुछ अवयवों के प्रतीक है। यहाँ पे कुछ चिन्ह है उसके बारे में हम जान लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इधर अवयव इधर प्रतीक है। विद्युत सेल हो गया इधर, तो विद्युत सेल का चित्र कुछ इस प्रकार के होता है, आप ऐसे डायग्राम बना सकते हैं, है कि नहीं। बैटरी अथवा सेलों के संयोजन, सेलों के संयोजन को ही हम बैटरी कहते हैं। तो बैटरी का चित्र कुछ इस प्रकार के होता है, आप ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। आ, खुली प्लग यानी कुंजी, है ना, अथवा स्विच, ये स्विच है, ये स्विच हमारे पास है, है ना। ये कौन सा स्विच है, तो खुला कुंजी है, ठीक है। अगर ऐसा है तो समझ लेना कि स्विच जो है ना वो ऑफ है। अगर ऐसा चित्र है तो समझना स्विच ऑफ है, क्या है, स्विच ऑफ है, है ना, बिजली नहीं बहेगा, है ना। और ये बंद मतलब बंद कुंजी हो गया, यानी बंद स्विच हो गया, मतलब स्विच जो है ना वो ऑन वाला है, ये चित्र ऐसे बिंदु लगा दिया तो ठीक है, है ना, टिपटिपुआ स्विच। देखते हैं, ये आपने समझ लिया। आगे तार संधि के बारे में जानते हैं। ये हमारे पास तार संधि है, इसे हम टी ज्वाइन भी कहते हैं। क्या बोलते हैं, टी ज्वाइन भी कहते हैं। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे और भी चित्र है इसमें, बिना संधि के तार है ना, क्रॉसिंग, तार क्रॉसिंग इसे बोलते हैं, इस, इस प्रकार के चित्र को तार क्रॉसिंग बोलते हैं। अब विद्युत बल्ब, ये हमारे पास विद्युत बल्ब का चित्र है, ऐसे बना सकते हो। प्रतिरोधक, ये हमारे पास प्रतिरोधक का चित्र है, है ना। प्रतिरोध, प्रतिरोधक अथवा धारा नियंत्रक, धारा नियंत्रक ऐसे लिख सकते हैं या फिर ऐसे लिख सकते हैं आसानी से, ठीक है। ये भी लिख सकते हैं एमीटर, एमीटर का चित्र कुछ इस प्रकार का है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये एमीटर है। अब वोल्ट मीटर, ये हमारे पास वोल्ट मीटर है। यहाँ पे एक चीज मैं क्लियर कर देता हूँ कि वोल्ट मीटर एक ऐसा उपकरण है जिसे समांतर क्रम में जोड़ते हैं। एग्जाम में ऐसे पूछ दिया जाता है कि वोल्ट मीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है, तो आप उत्तर लिखना समांतर क्रम। और इसके अलावा जितने भी उपकरण ये सब देख रहे हैं, आलतू फालतू जितने एमीटर हो गया है ना, धारा नियंत्रक, ये सब जितना है, बल्ब सब, इस सबको किस क्रम में जोड़ते हैं, तो श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। एक एकलौता यही है वोल्ट मीटर जिसे समांतर क्रम में, बाकी के सब पूछे ना है श्रेणी क्रम में जाने देना, क्या दिक्कत है। तो ये आपने समझ लिया मेरे भाई। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अब हम जानते हैं भाई ओम के नियम के बारे में। ओम के नियम को समझते हैं। ओम के नियम का क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है कि ओम के नियम क्या है, इसे स्थापित कीजिए या फिर सत्यापित कीजिए, सॉरी सत्यापित कीजिए, है ना। ओम के नियम क्या है, इसे सत्यापित कीजिए। कई तरीके से इसे पूछा जा सकता है, ठीक है। मैंने आ, कुछ यहाँ पे चीज लिख दिया, इसके बारे में जान लेना कि वि विभवांतर का ऐसा मात्रक क्या होता है, वोल्ट होता है, है ना। प्रतिरोध का ऐसा मात्रक, विभव या विभवांतर दोनों का ऐसा मात्रक वोल्ट ही होता है, है ना। प्रतिरोध यानी रेजिस्टेंस का ऐसा मात्रक क्या होता है, ओम होता है। अब प्रतिरोधकता का पूछ दिया जाए तो कहना ओम मीटर होता है, ठीक है। और विद्युत धारा का ऐसा मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। ये आपने समझ लिया। अब हम बात करते हैं ओम के नियम के बारे में। जब एग्जाम में आ जाएगा तो कैसे आप लिखना, ठीक है। मैंने क्या लिखा कि अगर किसी चालक के भौतिक अवस्था, चालक तार होना चाहिए, जैसे मान लो कि ये चालक तार मैंने मान लिया, क्या है, चालक तार मान लिया, ठीक है। तो कहता है क्या, अगर किसी चालक के भौतिक अवस्था, भौतिक अवस्था का मतलब समझ रहे हैं कि भौतिक अवस्था का मतलब जैसे कोई चालक तार ले लिए तो ना उसे छोटा करना है ना बड़ा करना है, है ना, और ना उसे टेम्परेचर हाई करना, तो उसे ताप ज्यादा देना है ना, जैसा वैसा ही रहना रहने देना भौतिक अवस्था में, ठीक है, कांस्टेंट रखना है, ठीक है। तो अगर किसी चालक के भौतिक अवस्था को स्थिर रखा जाए, नियत रखा जाए, है ना, तो इसके दोनों सिरों के बीच, एक ये सिरा और एक ये सिरा, दोनों सिरों के बीच उत्पन्न विभवांतर, इन दोनों सिरों के बीच उत्पन्न विभवांतर, विभवांतर यानी वी, तो उत्पन्न विभवांतर एवं इसमें बहने वाली धारा, इसमें जो बहने वाली धारा, धारा मतलब आई एम्पियर, है ना, तो इसमें बहने वाली धारा दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, समुन समानुपाती होते हैं। समानुपाती का मतलब ये इस प्रकार का चित्र हम देंगे, ये समानुपाती हो गए, दोनों क्या है, समानुपाती होते हैं, जिसे हम ओम का नियम कहते हैं। अब समानुपाती का मतलब समझो, समानुपाती का मतलब ये हुआ कि एक चीज को जैसे बढ़ाते हैं दूसरा चीज वैसे बढ़ जाता है। इस चित्र में हम आपको समझा देते हैं, है ना। यहाँ पे जैसे देख लो, ये हमारे पास अगर हम धारा को बढ़ाते हैं तो विभवांतर बढ़ जाता है, है ना, या फिर विभवांतर को घटाते हैं तो धारा घट जाता है। मतलब एक चीज को घटा रहे हैं तो दूसरा चीज घटेगा, एक चीज को बढ़ा रहे हैं तो दूसरा चीज बढ़ेगा। इसका मतलब यही होता है समानुपाती, मतलब समानुपाती का मतलब ये होता है, ठीक है। ये आपने समझ लिया समानुपाती का मतलब, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो भी समानुपाती आई है ना। अब समानुपाती को हटाएंगे तो हम क्या लिख सकते हैं, अगर हम समानुपाती को हटाते हैं तो इसके बदले कुछ ना कुछ देते हैं, तो बराबर में हो जाएगा आई के साथ आर से मल्टीप्लाई। तो जो हम मल्टीप्लाई करें किए हैं आर, तो वो क्या हो जाएगा, नियतांक हो जाएगा। आर क्या हो जाएगा, यहाँ पे नियतांक हो जाएगा। <coughs> तो हमारे पास क्या हुआ, एक फॉर्मूला बना कि V बराबर I R, ओम के नियम से निकला। V क्या है, विभवांतर, I क्या है तो विद्युत धारा, और R क्या है, रेजिस्टेंस, ठीक है। ये आपने समझ लिया, यहां तक कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो V बराबर I R एक फॉर्मूला निकला, ये आपने समझ लिया। अब इसे सत्यापित भी करना है तो सत्यापित कर देंगे ग्राफ की मदद से, क्योंकि कंडीशन यही ना कह रहा था समानुपाती होता है, तो इसको सत्यापित करने के लिए हम ग्राफ की मदद से, तो ग्राफ हमारे पास ये है, क्या ये ग्राफ है? तो ग्राफ में देखेंगे इस तरफ क्या है, विभवांतर है, इस तरफ धारा है। धारा को देखो 0.1, 0.2 है, 0.3, तो एक चीज जैसे बढ़ते जा रहा है वैसे इधर भी बढ़ते जा रहा है, 0.4, 0.8, 0, फिर 1.2, 1.4, है ना, ऐसे बढ़ो, चार का चार, चार आठ, चार बारह, चार चौका सोलह, चार पंचे बीस, मतलब एक चीज को बढ़ा रहा है दूसरा चीज बढ़ रहा है। तो इससे क्या हो गया, सत्यापित हो गया, ठीक है, यानी ये समानुपाती को दर्शाता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया कि हम देखते हैं कि विभवांतर बढ़ाने बढ़ने के साथ साथ विद्युत धारा का मान भी बढ़ता है। मतलब देखो जैसे विभवांतर जैसे जैसे बढ़ाते हैं तो विद्युत धारा भी बढ़ते जाता है, है ना, और विभवांतर घटने से धारा भी घटता जाता है, अर्थात इसमें अनुक्रमानुपाती या फिर समानुपाती कह सकते हैं, समानुपाती संबंध है। तो इसे ही हम क्या कहते हैं, ओम का नियम कहते हैं, है ना। तो ये आपने समझ लिया मेरे भाई ओम के नियम के बारे में। अब हम क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब हम जानते हैं प्रतिरोध के बारे में। प्रतिरोध समझ लो, प्रतिरोध चालक का वह गुण है जिससे वह अपने से होकर प्रवाहित होने वाले विद्युत धारा को, धारा के प्रवाह का क्या करता है, विरोध करता है। प्रतिरोध का मतलब क्या हुआ कि धारा के प्रवाह का विरोध करना, उसे रोकना, ठीक है। तो देखो अलग अलग धातु में अलग अलग प्रतिरोध होते हैं, है ना, सब में अलग अलग होते हैं। लोहा में ज्यादा प्रतिरोध करेगा, है ना, सिल्वर में कम प्रतिरोध करेगा, समझ रहे हैं ना। तो जिसमें मान लो कि जिसमें बिजली फास्ट जा रही है, मतलब उसमें प्रतिरोध की जो काम हो रहा है ना बहुत कम हो रहा है। और लोहा में बिजली दोगे ना तो बहुत <clears throat> धीरे से बहता है सिल्वर की अपेक्षा, ठीक है, तो उसमें प्रतिरोध ज़्यादा वर्क करता है, ठीक है। प्रतिरोध बराबर क्या होता है, विभवांतर बटा में धारा होता है। मतलब आर बराबर कह दे पूछे कि यानी रेजिस्टेंस बराबर तो V बटा आई बोलेंगे। इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि अगर हम इसके नीचे एक छिपा रहता है ना, गुना करेंगे V से वन में तो V और बराबर R से I में गुना करेंगे तो आर आई, तो V बराबर I R या आर आई कह सकते हैं, ठीक है। तो ये ओम के नियम से फॉर्मूला भी निकलता है, ये आपने समझ लिया। अब हम क्या करेंगे, एक न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। तो उदाहरण ग्यारह दशमलव तीन में है पहला, यानी ऑप्शन ए क्या कहता है, या इसमें दो न्यूमेरिकल, एक यहाँ है कि यहाँ है, दोनों को सॉल्व करेंगे, ठीक है। क्या कहता है देखिए, यदि किसी विद्युत बल्ब के तंतु का प्रतिरोध 1200 ओम है, 1200 ओम है इसका मतलब प्रतिरोध है, क्योंकि प्रतिरोध का ऐसा मात्रक ओम होता है। जैसे यूनिट से पता चलता है कि क्या दिया गया है ना, 1200 ओम है इसका मतलब प्रतिरोध दिया गया है। तो यदि किसी विद्युत बल्ब के तंतु का प्रतिरोध, यहाँ लिखियो दिया है, प्रतिरोध मतलब आर, आर हमारे पास कितना है 1200 ओम है, क्या है 1200 ओम है, ये मैंने लिख दिया, यहाँ से लिख लेना हल, ठीक है, मैंने लिखा हल, तो 1200 ओम है। तो यह बल्ब 220 वोल्ट स्रोत से कितना विद्युत धारा लेगा, तो 220 वोल्ट है, ये विभवांतर है हमारे पास, विभवांतर मतलब V, V हमारे पास कितना है 220 वोल्ट है, ठीक है। 220 वोल्ट स्रोत से कह रहा है कितना विद्युत धारा लेगा, मतलब विद्युत धारा बोले तो आई, आई बराबर पूछ रहा है। तो हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे क्या, ओम के नियम से, क्या लगाएंगे, ओम, ओम के नियम से, नियम से, है ना, V बराबर क्या होता है फॉर्मूला, I R होता है। तो V का मान क्या है 220 वोल्ट, अब बराबर में I हमको निकालना है, I या गुने में R रेजिस्टेंस कितना है 1200 ओम है, तो ओम लिखो, मैंने लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, इससे इसको हम काट सकते हैं आसानी से, बिल्कुल काट सकते हैं, कटने वाला है तो काटो, नहीं कटने वाला है तो नहीं काटो। तो देखते हैं, काट देते हैं यहाँ पे, है ना, चलो काटते हैं, दूसरा कलर ले लेते हैं। देखो भाई, ये जीरो से जीरो कैंसिल, ग्यारह दूना बाईस कैंसिल और साठ दूना एक सौ बीस, ठीक है, ये कट गया। तो हमारे पास अगर ये ग्यारह है, ये साठ गुना में तो इधर आएगा बट्टा में, है ना, तो बराबर आई। तो हमारे पास आई का मान कितना है ग्यारह बट्टा साठ, है ना, एम्पियर आएगा। तो हम इसे इसका यूनिट ऐसे लिख सकते हैं, या आई बराबर क्या लिख सकते हैं, ग्यारह बटा में साठ एम्पियर। ये हमारे पास क्या हो गया, आंसर आ गया। विद्युत धारा कैसे मात्रक एम्पियर, इसलिए एम्पियर। अब हम क्या करेंगे भाई, सॉल्व करेंगे बी को। तो बी क्या कहता है, यदि किसी विद्युत हीटर की कुंडली का प्रतिरोध, प्रतिरोध मतलब आर, आर हमको दे रखा है सौ ओम, ठीक है, है, तो यह विद्युत हीटर 220 वोल्ट स्रोत से कितना धारा लेगा, है ना। विद्युत हीटर कितना, 220 वोल्ट स्रोत से, मतलब विभवांतर हमको दिया गया 220 वोल्ट, ठीक है, तो कितना धारा लेगा, मतलब आई बराबर पूछा जा रहा है, है ना। तो जानते हैं सूत्र हमारे पास क्या होता है, V बराबर I R. तो अगर I बराबर निकालना तो क्या होगा, R गुना में है तो इधर बट्टा में जाएगा, तो I बराबर V बट्टा क्या हो जाएगा, R हो जाएगा। ये फॉर्मूला हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। अब इसमें V का मान कितना है, 220 है, और बट्टे में R का मान कितना है, 100 है, तो 100, ये जीरो से जीरो कैंसिल, तो 10 से भाग देंगे 22 में तो दो दशमलव दो आ जाएगा, है ना। तो ये हमने निकाला विद्युत धारा, धारा का ऐसा ही मात्रक एम्पियर, है ना। तो ये हमारे पास आंसर निकल के आ जाएंगे दो दशमलव दो एम्पियर। ये भी हमने सॉल्व कर लिया। आइए अगला न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करते क्या कहता है, जरा ध्यान से देखिएगा। जब कोई विद्युत हीटर विद्युत स्रोत से चार एम्पियर विद्युत धारा लेता है, जब कोई विद्युत हीटर विद्युत स्रोत से चार एम्पियर विद्युत धारा लेता है, तब उसके टर्मिनलों के बीच, है ना, विभवांतर साठ वोल्ट है, तो उस विद्युत हीटर कितनी विद्युत धारा लेगा, है ना। तो विद्युत धारा कितनी लेगा वो हमको ज्ञात करना है। कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहली बात है क्या क्या दिया गया है, कोई विद्युत हीटर विद्युत स्रोत से चार एम्पियर विद्युत धारा ले रहा है, तो विद्युत धारा हमारे पास कितना है, विद्युत धारा है ना, मतलब एम्पियर आई, तो आई बराबर कितना, चार एम्पियर, तो चार एम्पियर हमारे पास आ गया, धारा लेता है। तब उसके टर्मिनलों के बीच क्या है, विभवांतर साठ वोल्ट हो जाता है। विभवांतर, विभवांतर, विभवांतर कितना, साठ वोल्ट। तो हम लिख देते हैं विभवांतर, ऐसे लिखते हैं, इसको मिटाना पड़ेगा, सॉरी ज़्यादा लिखा गया, फालतू लिखा गया, कोई बात नहीं, इतना इतना होता है। विभवांतर यानी V क्या हमारे पास साठ वोल्ट है, तो साठ वोल्ट है, तो उस समय विद्युत हीटर कितनी विद्युत धारा लेगा ये आपको ज्ञात करना है ना। कोई दिक्कत नहीं है, हम कैसे निकालेंगे कितनी विद्युत धारा लेना है, है ना, उस समय कितनी विद्युत धारा लेगा वो अलग क्वेश्चन में है ना। उसके टर्मिनल के बीच विभवांतर साठ वोल्ट है, तो साठ वोल्ट है। कोई विद्युत हीटर विद्युत स्रोत से इतना विद्युत धारा लेता है, तब उसके टर्मिनल के बीच विभवांतर साठ वोल्ट है। तो हमारे पास ओम के नियम से फॉर्मूला है, क्या है, ओम के नियम से फॉर्मूला है, V बराबर I R, ओम के नियम है ना, क्या है, V बराबर I R. आई हमारे पास कितना है भाई, है ना, आई है चार एम्पियर, ठीक है। अब गुने में आर है तो आर, विभवांतर कितना हमारे पास साठ है, विभवांतर कितना है साठ है, तो हम लिखेंगे साठ वोल्ट, हमने लिख दिया, बराबर चार एम्पियर गुने में आर यानी प्रतिरोध। काट दो इसको, जो कटने वाला है काटो इसको, काट देंगे, पंद्रह चौका साठ, पंद्रह चौका साठ कट गया, तो रजिस्टेंस यानी आर बराबर कितना बच गया, पंद्रह ओम आ गया, ये हमारे पास आ गया, ठीक है। अब क्या कहता है, अब क्वेश्चन कहता है कि विद्युत हीटर कितनी विद्युत धारा लेगा जब विभवांतर को 120 वोल्ट बढ़ाया जाता है। तो हम लिखते हैं विभवांतर, विभवांतर को 120 वोल्ट तक बढ़ाने पर, बढ़ाने पर, ठीक है, बढ़ा देंगे तब क्या होगा। तो हमारे पास ओम के नियम से क्या होता है, V बराबर I R है ना, तो V विभवांतर कितना हमारे पास, विभवांतर हमारे पास 60 है, तो यहाँ पे V, V यानी विभवांतर, विभवांतर कितना 120 वोल्ट बढ़ाया गया है, तो 120 लेंगे, तो V के जगह पे हम लिखेंगे क्या 120, हमने लिख लिया, और बराबर में I यानी धारा, कहता है ना कि विद्युत धारा लेगा कितना, तो विद्युत धारा हमको निकालना है, तो ये विद्युत धारा रहेगा यानी I और गुने में R, R हमारा कितना है 15 ओम है, तो हम लिखेंगे क्या 15 ओम लिख लेंगे, हमने 15 ओम लिख लिया। अब इसको काटो तो पंद्रह अठे एक सौ बीस, आठ से कट जाएगा, कट गया, तो हमारे पास बचा I यानी धारा बराबर आठ, तो हम लिख देंगे धारा बराबर आठ, लेकिन विद्युत धारा का ऐसा मात्रक क्या होता है भाई, एम्पियर होता है, तो एम्पियर इसका यूनिट लगाना, यही हमारे पास कितना हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आठ एम्पियर। कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत मेरे भाई, समझ में आया? हाँ भाई समझ में आ गया। तो आइए हम क्या करते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं। अब यहाँ पे समझेंगे कि एक चालक तार का प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है। कोई भी चालक तार है जिसमें बिजली बहती है, उसका जो प्रतिरोध है वो किस पर निर्भर करता है, है ना। मान लेते हैं कि अब ऐसा ऐसा तार ले लीजिएगा, जैसे लोहा का तार ले लीजिए, है ना, तो उसमें प्रतिरोध ज़्यादा होगा, मतलब उसमें विद्युत धारा बहुत धीमे धीमे बहेगा, समझ रहे ना। सिल्वर ले लीजिए, उसमें प्रतिरोध लोहा की अपेक्षा बहुत कम होगा प्रतिरोध, इसलिए खूब बढ़िया से एकदम जो है ना बिजली अगर उससे अगर जोड़िएगा तो खूब बढ़िया से धारा उसमें बहेगा, है ना, लाइट आपको भरपूर आएगा, है ना, बल्ब खूब जलेगा, है ना। तो यहाँ पे वही पूछा जा रहा है कि एक चालक तार का प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। कोई भी विद्युत चालक तार मतलब जिसमें बिजली बहती है वो किस पर निर्भर करता है। पहला, तार की लंबाई पे। अगर जितना कम लंबाई होगा है ना, उतना कम प्रतिरोध होगा, समझ रहे हैं। और जितना ज्यादा लंबाई तार होगा उतना ज्यादा प्रतिरोध होगा। कहने का मतलब बहुत दूर लंबा तार से, यानी बहुत दूर से आप अगर कहीं पोल पर से खींच करके ला रहे हैं घर में लाइट जलाने के लिए, तो अगर लंबा तार यानी लंब बहुत दूरी से ला रहे हैं तो उसमें बहुत मतलब बहुत ज़्यादा प्रतिरोध होगा, क्योंकि लंबा जितना लंबा तार रहेगा उतना ज़्यादा प्रतिरोध होगा, यानी उतना वो विद्युत जो बहती धारा के प्रवाह का वो क्या करेगा, विरोध करेगा। तो भाई ज़्यादा दूर से लाएंगे तो समझ जाना कि लाइट कैसे जलेगा, लग रहा है कि ललटेन जल रहा है, दिया बढ़ रहा है, वो ऐसे जलेगा, समझ रहे हैं ना। क्यों? क्योंकि भाई अब तार की लंबाई ज़्यादा दूर ले लेंगे तो देखिएगा बॉल सब डीम बढ़ेगा, समझ रहे हैं ना। और जितना छोटा यानी कम लंबाई लेंगे ना तो उसमें कम प्रतिरोध होगा, तब लाइट सब जो है ना खूब बढ़िया से जलेगा, ठीक है, मतलब बल्ब बढ़िया से जलेगा, ठीक है। तो तार की लंबाई पे प्रतिरोध डिपेंड करता है, है ना। दूसरा तार की मोटाई पे, तार की मोटाई में क्या होता है कि अगर तार मोटा लेते हैं तो प्रतिरोध कम होता है। यहाँ पे अगर तार मोटा ले लेते हैं तो प्रतिरोध क्या होता है, कम होता है, ठीक है। जैसे कि अब पतला तार से लाइट जलाइएगा तो वो बढ़िया से नहीं जलेगा, हो सकता है कि टन बोल जाए रास्ते में, ठीक है। लेकिन मोटा तार लेंगे तांबे का बढ़िया, है ना, दो एम एम, है ना, तो बढ़िया से जलेगा वहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, ओके। तो तार की अगर तार मोटा है तो प्रतिरोध क्या होगा वहां पे, कम होगा, ठीक है। सी कहता है कि तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल और इसकी प्रतिरोधकता पर भी निर्भर करता है। कौन? तो प्रतिरोध, चालक तार के प्रतिरोध। अब यहाँ पे ये जो लिखा गया तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, जिसे ए से दर्शाते हैं, ये एक्चुअल में तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जो है ना, ये बी वाले को ही दर्शाता है, यानी तार की मोटाई को ही दर्शाता है। अब आप कहोगे सर कैसे, तो वो मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या होता है, मान लो जैसे ये ये क्या तार है, तो इसमें आपको अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल नहीं दिख रहा है, लेकिन है उसमें भी। मान लो कुछ इस तरीके से तार, क्योंकि तार जो होता है वो बेलनाकार होता है, गोल होता है कि नहीं होता है, वो बेलनाकार होता है तार। तो हम तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल आपको समझाते हैं। जैसे तार है तो ऊपरी भाग क्या होगा, बेलना आ, गोला यानी वृत्त होगा, ऊपरी भाग वृत्त। कोई भी तार काटिएगा, भले वो मिही है तो आपको नहीं पता चलेगा, लेकिन मोटा तार लीजिएगा ना तो ऊपरी भाग क्या होगा, ऐसे राउंड लगा रहेगा, वृत्त वृत्ताकार रहेगा, समझ रहे हैं ना। तो ये जो वृत्ताकार है, है ना, यानी तार के ऊपरी भाग को ही हम क्या कहते हैं भाई, तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कहते हैं, ठीक है। ये तार के ऊपरी भाग को ही, ठीक है। तो तार के जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जो होता है वो किसके बराबर होता है, तो आपको ऊपर नजर आएगा एक वृत्त नजर आएगा, तो वो वृत्त के बराबर होता है, यानी वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर। कोई अगर आपसे पूछेगा कि तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल किसके क्षेत्रफल के बराबर होता है, तो वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर होते हैं। तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो ये किसके बराबर होगा, तार के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के बराबर। तो तार के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल को हम किससे दर्शाते हैं, ए से दर्शा, दर्शाते हैं, मतलब पाई आर स्क्वायर बराबर ए हो जाएगा। क्लियर, ये आपने क्लियर कर लिया।
अब बात करते हैं प्रतिरोधकता के बारे में। प्रतिरोधकता को कुछ इस प्रकार चिन्ह से हम दर्शाते हैं जिसे रोह बोलते हैं, ग्रीक शब्द है, है ना, ग्रीक शब्द में इसको क्या बोलते हैं, रोह बोलते हैं, ठीक है। प्रतिरोधकता को हम रोह से दर्शाते हैं और रोह बराबर फॉर्मूला होता है। रोह बराबर फॉर्मूला क्या होता है, आर ए बटे में एल होता है। क्या होता है, आर ए, है ना, क्या होता है, आर ए और बटे में एल। एल क्या होता है, लंबाई होता है, चालक तार की लंबाई होती है। आर क्या होता है, प्रतिरोध होता है, और ए क्या होता है, तो किसी भी तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल होता है ए। क्लियर है ना। तो रो बराबर फॉर्मूला होता है आर ए बटे में एल। इसी पे फॉर्मूला जो होता है, यानी क्वेश्चन जो होता है ना, उसको हम सॉल्व करेंगे न्यू, न्यूमेरिकल को भी, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, नहीं दिक्कत। अब देखिए प्रतिरोधकता का ऐसा मात्रक क्या होता है, ओम मीटर होता है। क्या होता है मेरे भाई, ओम मीटर होता है। प्रतिरोधकता का ऐसा मात्रक पूछे तो ओम मीटर, आप प्रतिरोध का ऐसा मात्रक पूछे तो आप कहना ओम, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत मेरे भाई। अब हम क्या करें, इस पे हम न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं। एक हमारे पास न्यूमेरिकल आ गया, कहता है किसी धातु के एक मीटर लंबे तार का 20 डिग्री सेल्सियस तापमान पर वैद्युत प्रतिरोध 26 ओम है, ठीक है। यदि तार का व्यास 0.3 mm है तो इस ताप पर धातु की वैद्युत प्रतिरोधकता क्या है, है ना। सारणी 11.2 का उपयोग करके तार के पदार्थ की भविष्यवाणी कीजिए। कोई दिक्कत नहीं, हमें सारणी में नहीं घुसना है, हमें क्या निकालना है, धातु की वैद्युत प्रतिरोधकता क्या है, ये ज्ञात करना है। तो प्रतिरोधकता को हम रो से प्रेजेंट करते हैं, किससे, रो से, और रो बराबर ये हमारे पास फॉर्मूला है आर ए बट्टे में एल। ये फॉर्मूला हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहली बात है यहाँ पे लिखेंगे हल, तो मैंने लिखा यहाँ पे हल, ठीक है, हाँ भाई ठीक है, हमने लिख दिया। अब उसके बाद कहता है किसी धातु के एक मीटर लंबे तार, लंबे तार मतलब एल, एल बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा, एक मीटर, यहाँ पे है एक मीटर लंबा तार, 20 डिग्री सेल्सियस तापमान यानी टेम्परेचर, फॉर्मूला में कहीं भी टेम्परेचर का जिक्र नहीं किया गया है तो टेम्परेचर को गोली मारो, इसको हमें छोड़ देना है, टेम्परेचर को सिर्फ क्वेश्चन पढ़ना है। तो लंबे तार 20 डिग्री सेल्सियस तापमान पर, या 40 करे कुछ भी करे, हमारा सबको मतलब है, है ना। तो 20 डिग्री सेल्सियस तापमान पर वैद्युत प्रतिरोध, प्रतिरोध का मतलब हुआ वही रेजिस्टेंस यानी आर, तो प्रतिरोध हमारे पास कितने दिए गए हैं, 26 ओम दिए गए हैं, कोई दिक्कत नहीं, 26 ओम डाल दिया है ना, 26 ओम है। यदि तार का व्यास, अब व्यास मतलब डी, तो डी हमारे पास दे रखा है 0.3 एम एम मतलब मिलीमीटर, एम एम यानी मिलीमीटर है। तो इस ताप पर धातु की वैद्युत प्रतिरोधकता क्या है, मतलब P आपसे पूछा जा रहा है, तो P बराबर फॉर्मूला ही है आर ए बट्टे में L, इस पे लगा देंगे। भाई आर का मान निकालना होगा, A का मान निकालना होगा, L का मान हमको दिया गया है, आर का मान भी हमको 26 ओम दिया गया है, तो हमें A का मान निकालना होगा। तो A हम निकाल सकते हैं आसानी से, कैसे, क्योंकि ए जो होता है किसी भी चालक तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल होता है, और आपको पता है कि किसी भी चालक तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जो होता है वो वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर होता है। तो अगर वृत्त के क्षेत्रफल निकाल लेंगे तो समझ जाना ए निकल रहा है, <clears throat> क्योंकि हमने आपको शुरू में बता दिया किसी भी तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जो होता है वो वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर होता है, और किसी भी तार के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल को हम ए से दर्शाते हैं, और ए क्या होता है, वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर होता है, यानी पाई आर स्क्वायर के बराबर होता है। तो हम वृत्त का क्षेत्रफल निकाल लेंगे यानी पाई आर स्क्वायर निकाल लेंगे तो समझ जाना कि ए निकल गया, ठीक है। तो भाई यहाँ पे आर है लेकिन यहाँ पे वैल्यू दिया गया है डी, तो डी को हम क्या करेंगे मेरे भाई, हेलो हेलो, आर को कन्वर्ट, आर में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखेंगे ये एम एम है, मिलीमीटर है, तो मिलीमीटर को हम क्या करते हैं, पहले मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो मिलीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या करना होता है मेरे भाई, 10 की घात माइनस तीन से मल्टीप्लाई करना होता है। 10 की घात माइनस तीन का मतलब ये हुआ कि एक हजार से आपको जीरो दशमलव तीन एम एम में अगर हम भाग देते हैं तो वो मीटर में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, एक हजार से भाग देने पर, क्योंकि 10 की घात माइनस तीन है, इसका मतलब क्या है, इसको तोड़ेंगे तो एक बट्टा दस के पावर तीन होगा, और दस के पावर तीन मतलब दस गुने दस है ना, यानी देखो इसको देखो, दस के पावर तीन का मतलब क्या हुआ, दस के पावर तीन का मतलब ये हुआ कि अगर माइनस को हटाएंगे, है ना, घात हमारे पास माइनस को हटाएंगे तो क्या होगा, एक ऊपर और दस के पावर तीन आ जाएगा। तो इसको तोड़ेंगे तो एक बट्टा कितना होगा, दस गुने दस गुने दस, तीन बार गुना करेंगे तो एक गो जीरो, दो गो तीन गो जीरो आ जाएगा, है ना। तो हमारे पास एक हजार आ गया। मतलब क्या हुआ कि मिलीमीटर को मीटर में बदलने के लिए एक हजार से हम क्या करते हैं, भाग देते हैं, या फिर भाग देते हैं, या फिर ऐसे कह सकते हो कि दस के पावर माइनस तीन से गुना करते हैं, ये कह सकते हो। तो ये मैंने बदल दिया। अब आपको पता है मेरे दोस्त, क्या पता है कि d बराबर हमारे पास ये जो आप देख रहे हैं जीरो दशमलव तीन एम एम है, दशमलव है, है ना, क्या है, दशमलव है। तो जैसे ही दशमलव हटेगा तो तीन बटा में दस पड़ेगा और गुने में दस के पावर माइनस तीन पड़ेगा, ठीक है, यही ना पड़ा, ये आ गया। अब ये दस है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं d बराबर तीन गुने दस के घात माइनस चार। लो भाई, आप कहोगे कैसे, वो मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे कि ये मिटने वाला नहीं है, इसको अच्छा इसको मिटाते हैं, क्या है, हम इसको पहले मिटाते हैं, तू भाग यहाँ से, ये मिटा दिए। अब हम आपको समझाते हैं, क्या समझाएंगे देखिए जरा। आपको पता है कि तीन बट्टा दस गुने दस के घात माइनस तीन है, इसको हमने डायरेक्ट लिख दिया तीन गुने दस के घात माइनस चार। क्यों लिखा, क्योंकि अगर आप तीन बट्टा दस है, तीन बट्टा दस मैंने लिख दिया, और गुने में क्या है दस के घात माइनस के तीन है, अगर इसको आप तोड़ेंगे तो कैसे होगा देखना ध्यान से। तीन अब बटे में दस आ गुने में इसको तोड़ेंगे तो क्या होगा, एक बटा में दस के घात तीन आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा, क्योंकि माइनस हटता है माइनस हटाने के लिए एक के नीचे हम लिख देते हैं तो दस के पावर तीन आ गया। अब दस के घात एक छिपा रहता है तो देखो तीन से एक में गुना करेंगे तीन, और दस से दस, देखो पद और पद समान होता है तो पदे रहता है और पावर जुड़ जाता है, एक और तीन कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, तो तीन बट्टा दस के घात चार आया। और तीन बट्टा दस के घात चार को क्या लिख सकते हैं हम, है ना, इसको क्या लिख सकते हैं, तीन गुने दस के घात माइनस चार लिख सकते हैं, बस सिंपल है कि नहीं, क्योंकि दस के घात माइनस चार को तोड़ेंगे तो फिर वही बात आ गया। समझ में आई बात, है ना, इसलिए हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। तो ये आपने समझ लिया मेरे भाई, यहाँ तक कोई दिक्कत? देखो मैथ के आप लोग स्टूडेंट हैं, है ना, क्योंकि हमारे चैनल पे ज़्यादातर मैथ आते हैं और उसको ही समझ में ना आए तो समझ जाओ कि क्या हम कहें तोरे लोग को, बहुत गलत बात बोल देंगे हम, ठीक है। तो ये आ गया दस के पावर माइनस चार, ये आ गया ना, तो डी आ गया। अब आर ज्ञात करना है, तो आर बराबर क्या होता है भाई, डी बाई टू यानी व्यास का आधा, तो व्यास का आधा करेंगे, तीन गुने दस के पावर माइनस चार है तो तीन गुने दस के घात माइनस चार और इसका आधा करेंगे मतलब दो से भाग देंगे। जब दो से हम इसको भाग देंगे तो आर का मान क्या होगा, तीन को काटेंगे दो से तो डेढ़ आएगा, एक दशमलव पाँच और गुने में दस की घात माइनस के चार, ये आ गया हमारे पास। तो आर का मान आ गया है ना। अब ये आर का आ गया ना, तो हमें तो निकालना है भाई क्या, ए का मान निकालना है। क्या निकालना है, ए का मान। ए मतलब क्या हुआ कि किसी भी चालक तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हुआ, तो ए कैसे निकलेगा, तो ए निकालने के लिए आप वृत्त का क्षेत्रफल निकाल लीजिए, है ना। तब यहां से लिखते हैं किसी भी चालक तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या होता है, वृत्त के क्षेत्रफल के बराबर। तो हम लिखेंगे यहाँ पे कि चूंकि, ऐसे लिखो यहाँ पे, इरेज, तुम हटो भाई, ये हट गया, आप कलम लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे क्या कि चूंकि, है ना, चूंकि ए बराबर यानी किसी चालक तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल किसके बराबर होता है, पाई आर स्क्वायर के बराबर होता है। अब इसको तोड़ते हैं, पाई, तो पाई का मान ले लेते हैं तीन दशमलव एक चार और गुने में आर स्क्वायर, तो आर यानी त्रिज्या है एक दशमलव पाँच गुने दस के घात माइनस चार, तो हम इसको लिख सकते हैं एक दशमलव पाँच और गुने में दस के घात माइनस चार, ऐसे लिख सकते हैं। और इसका होल स्क्वायर कर देंगे, मतलब दो बार लिखना है तो दो बार हम वहीं तर लिख देते हैं, गुने में एक दशमलव पाँच और गुने में दस के घात माइनस चार। लो यहीं पे हम दो बार लिख दिए, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो हम क्या करेंगे, तीन दशमलव एक चार गुने में एक दशमलव पाँच और गुने में एक दशमलव पाँच गुना कर लेंगे। मैं आपको बता दूं कौन कौन गुना करना है, इसको गुना इससे कर लो और इससे कर लो, इन तीनों को गुना करके लिख लो, ठीक है, और इन दोनों का अलग गुना कर लेंगे। क्लियर।
तीन दशमलव एक चार या फिर दशमलव छोड़ोगे तो आप क्या करना, सबसे पहले तीन सौ चौदह में गुना कर लेना कितना से, ये पंद्रह समझे, अभी पंद्रह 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 का पंद्रह पंद्रह से गुना करेंगे तो दो सौ पच्चीस हो जाएगा, है ना। तो आपको गुना करना तीन सौ चौदह में दो सौ पच्चीस से पहले गुना कर लेना है। तो हम क्या करते हैं मेरे भाई, गुना कर लेते हैं, क्योंकि मिटाने में हमको यहाँ पे दिक्कत हो रहा है, है ना। एम एस वर्ड में हे श्री, श्री छोड़ना यार, श्री चुप चुप रहा। तो गुना करते हैं, कितना कितना से गुना करें भाई, तीन सौ, आप लोग होशियार हैं, ठीक है, तीन सौ चौदह से दो सौ पच्चीस में गुना करना है तो कितना है, सत्तर छः पाँच जीरो आया, कितना है, तो हम लिखते हैं सत्तर छः पाँच और जीरो आ गया, ये हमारे पास आ गया, है ना, इसमें गुना किए। तो अब ध्यान रखना कि दशमलव के बाद इधर दो गो अंक, इधर दशमलव के बाद एक अंक और इधर दशमलव के बाद एक अंक, तो टोटल हो गए चार अंक। अब इधर से संख्या गिनती करेंगे और चार अंक के बाद दशमलव पटक देंगे, तो एक दो तीन और चार, चार यहाँ पे आ जाएगा, तो यहाँ पे हमने दशमलव पटक दिया, ठीक है, यानी सात दशमलव जो है वो जीरो छः पाँच जीरो हुआ, ठीक है। अब गुने में, गुने में आ गया हमारे पास। अब दस के घात माइनस चार से गुना करेंगे दस के घात माइनस चार में, तो आप देखेंगे पद और पद समान है तो पदे रहेगा, जब पद पद समान रहता तो घात क्या आता जुड़ जाता, तो माइनस चार माइनस चार माइनस के आठ हो जाएंगे, ठीक है, जोड़ दिया हमने, ये हमारे पास आ गए। यहां तक कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत मेरे भाई, सबको हमने क्या किया, गुना करके रख दिया। तो ये हमारे पास किसका वैल्यू आ गया, ए का मान आ गया, क्या आ गया, ए का मान आ गया, है ना। तो ए का मान आपने निकाल लिया मेरे भाई। अब हम डायरेक्ट क्या करेंगे भाई, तो हमें तो निकालना प्रतिरोधकता यानी रोह निकालना है, तो रोह का फॉर्मूला लगाएंगे, है ना। तो रोह बराबर क्या होता है, जरा ध्यान से देखिए, आर ए बटे एल होता है। तो आर का मान कितना है भाई, आर का मान देखते हैं, आर का मान है 26 ओम, तो हम लिखते हैं आर का मान 26 ओम, 26 ओम और गुने में, है ना, उसके बाद ए है, ए का मान हमने ये पूरा का पूरा निकालना है, तो ए का मान रख देते हैं सात दशमलव जीरो छः और पाँच, उसके बाद दशमलव है ना, लास्ट में जीरो का कोई वैल्यू नहीं, मतलब कोई दिक्कत नहीं, गुने में दस के घात माइनस में आठ, ये मैंने लिख दिया, सबको लिख दिया। और गुने में यानी बट्टे में, बट्टे में क्या है, एल है, एल हमारे पास लंबाई, लंबाई कितना एक मीटर है, तो हम लिख देंगे एक मीटर, हमने लिख दिया। अब यहां से हम क्या करेंगे मेरे दोस्त, 26 से सात दशमलव जीरो छः पाँच में गुना करेंगे, तो सब बच्चा होशियार है, तो हम 26 से क्या करते हैं, सात दशमलव जीरो पाँच में गुना कर लेते हैं। चलो गुना कर लेते हैं, सात दशमलव जीरो है ना, और छः पाँच में गुना कर दो कितना से भाई, 26 से, तो 26 से गुना कर देते, लो कितना आया, एक सौ, एक सौ तिरासी दशमलव छः नौ आया, कितना है, छः नौ, ये हमारे पास आया। कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत हुआ मेरे भाई, सब गुना ठीक किया ना, हाँ ये आया। और गुने में, अब गुने में कितना बच गया, दस के घात माइनस आठ, अब मेरे भाई, अब यहाँ से हम क्या करेंगे, अब यहाँ से क्या करेंगे जरा ध्यान से देखिएगा, है ना, कि भाई आंसर तो यहाँ पे भी डाल सकते हैं लेकिन आपके बुक में नहीं मिलेगा, इसलिए हम क्या करते हैं, जैसे इसको लिख सकते हैं एक सौ तिरासी दशमलव छः नौ तो छः नौ और गुने में दस की घात माइनस आठ है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं दस की घात माइनस के छः और गुने में दस के घात माइनस के दो, दो भाग में बांट दिए, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब आपको पता होना चाहिए कि एक सौ तिरासी दशमलव छः नौ है ना, और गुने में दस के घात माइनस छः तो माइनस छः, ये दिख रहा है ना, और गुने में अब बताइए दस की घात माइनस दो है, मतलब क्या हुआ कि एक बट्टा में दस के घात दो, यही ना हुआ। माइनस हटाएंगे तो एक बट्टा में दस के घात दो लिखेंगे तो दस के घात दो मतलब दस का स्क्वायर बोले तो एक सौ हो जाएगा, ठीक है। अब एक सौ से इसमें हम क्या कर देंगे भाई, भाग दे देंगे इसमें, तो सिंपल सी बात, इधर कितना दो अंक है, मतलब दस एक के बाद जीरो गिनती करो, जीरो कितने हैं, दो गो जीरो है, तो दो गो जीरो है तो दशमलव के बाद दो गो संख्या गिनती करो और उसके बाद दशमलव पटक दो, तो दशमलव का दो गो अंक है, एक दो, दो अंक के बाद यहाँ पर मतलब एक दशमलव आठ तीन छः नौ आएगा और गुने में दस के घात माइनस छः आएगा, है ना। इससे इसमें भाग दिए तो उसका कहानी खत्म। तो ये आया। अब इसको आप क्या लिख सकते हैं, दिख रहा है ना, इसको आप ये लिख सकते हैं कि एक दशमलव आठ है, अब तीन है ना, एक पॉइंट बढ़ा लो, चार बढ़ा लेंगे तो इसको लिखने की जरूरत नहीं है, और गुने में दस के घात माइनस छः रख दो, ये हमारे पास आंसर आ गया, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं। अब ये प्रतिरोधकता है तो हमने प्रतिरोधकता निकाला तो इसका यूनिट क्या लिखेंगे, ओम मीटर लिखेंगे। तो आप क्या करना, ओम मीटर इसका यूनिट लिख देना, तो इरेज, यहां से इरेज करते हैं ओम मीटर, तो चलो डाल देते हैं ओम मीटर, <clears throat> ओम मीटर, ठीक है, ये हमारे पास आंसर। कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत मेरे भाई, हाँ दिख रहा है, स्क्रीन पे देखना पड़ता है ना कि दिखता है कि नहीं। तो ये आपने सॉल्व कर लिया। अब हम क्या करेंगे मेरे भाई, अगला क्वेश्चन लेते हैं आगे हमारे पास। अच्छा यही है, मैंने तो एक ही पेज में सॉल्व कर दिया। अब हम समझते हैं जूल के नियम के बारे में, जैसे कि जूल का नियम, जूल का उसमें प्रभाव और विद्युत धारा का तापीय प्रभाव, तीनों एक ही क्वेश्चन है। तीन तरीके से पूछ सकते हैं, जूल के नियम को लिखिए या जूल का उसमें प्रभाव लिखिए या विद्युत धारा का तापीय प्रभाव लिखिए। ये तीनों इस तरीके से पूछेंगे ना तो एक ही उत्तर लिखना इस तरीके के जो मैंने लिखा। आंसर मैंने लिखा कि जूल के अनुसार या जूल के नियम के अनुसार, ठीक है, तो जूल के अनुसार किसी विद्युत परिपथ में यदि आर प्रतिरोध में, क्या है, किसी विद्युत परिपथ में प्रतिरोध में, यानी आर प्रतिरोध, प्रतिरोध को आर से दर्शाए हैं यहाँ पे, तो आर प्रतिरोध में आई धारा को समय टी के लिए प्रवाहित किया जाए तो चालक तार गर्म हो जाता है। क्या हो जाता है? गर्म। मतलब कोई विद्युत परिपथ है, जैसे कि डिजिटल बोर्ड है, है ना, तो ये ये हो क्या है, विद्युत परिपथ के द्वारा ये सिस्टम बनाए हैं। क्या क्या चीज़ में जुड़ा हुआ है भाई? ये तो <clears throat> हमारे पास डिजिटल पैनल है, ये जुड़ा हुआ किससे भाई? बिजली से जुड़ा हुआ है तभी तो चल रहा है, है ना। इसमें एक जगह स्विच जुड़ा हुआ है, स्विच टिपेंगे ऑफ हो जाएगा, है ना। तो ये विद्युत परिपथ है, ठीक है, ये आपने समझ लिया। कोई भी चीज को, कोई भी उपकरण को होता है ना, हम विद्युत परिपथ के रूप में जोड़ते हैं, ठीक है। तो ये आपने देख लिया। तो क्या है, चालक तार गर्म हो जाता है। जैसे कि हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, कहता है क्या, जूल के अनुसार किसी विद्युत परिपथ में, कोई विद्युत परिपथ में यदि प्रतिरोध में धारा को, है ना, समय के लिए प्रवाहित करते हैं, मतलब प्रतिरोध में, प्रतिरोध में धारा को देते हैं, है ना, कुछ समय तक, तो प्रतिरोध में अगर धारा को दे रहे हैं, है ना, तो ज़्यादा समय हो जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, हीट कर जाएगा। क्या हो जाएगा, वो हीट हो जाएगा, ठीक है। तो वही बात कह रहा है कि टी समय के लिए प्रवाहित किया जाए तो चालक तार क्या होता है, गर्म हो जाता है, यानी हीट हो जाता है, ठीक है। और इसका फॉर्मूला मैंने लिखा, एच, एच हमारे पास क्या है, ऊष्मा है, है ना। तो एच बराबर हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, आई स्क्वायर आर टी, ये फॉर्मूला हमारे पास है, है ना, ये हमारे पास फॉर्मूला है। ओके, अब यहाँ पे हम समझेंगे आई <clears throat> आई स्क्वायर क्या है, आप जनवे करते आई हमारे पास धारा, आर प्रतिरोध, टी हमारे पास समय है। इस पे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कहता है किसी चार ओम, है ना, क्या है, किसी चार ओम प्रतिरोध से प्रति सेकेंड <clears throat> प्रति सेकेंड मतलब एक सेकेंड, क्या है, एक सेकेंड, ओके, प्रति सेकेंड मतलब एक सेकेंड। तो किसी चार ओम प्रतिरोध से प्रति सेकेंड पांच एम्पियर धारा प्रवाहित हो रही है, तो प्रतिरोध से उत्पन्न ऊष्मा ज्ञात कीजिए, है ना, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो चार ओम प्रतिरोध मतलब आर बराबर हमारे पास क्या है, चार ओम है, क्या है, चार ओम है। ये यहाँ पे हमने लिखा हल, तो चार ओम है। <clears throat> प्रति सेकेंड मतलब सेकेंड यानी समय, टी बराबर हमारे पास है एक सेकेंड, प्रति सेकेंड मतलब एक सेकेंड, है ना। अब हम क्या करेंगे, पांच एम्पियर धारा, धारा यानी आई पांच एम्पियर है, ठीक है, प्रवाहित हो रही है, तो प्रतिरोध से उत्पन्न ऊष्मा ज्ञात कीजिए, मतलब आपको एच ज्ञात करके बताना है, ठीक है। तो फॉर्मूला हमारे पास है, एच बराबर क्या होता है फॉर्मूला, वहां पे देख सकते हैं, एच बराबर आई स्क्वायर आर टी होता है, ठीक है। <clears throat> आई स्क्वायर, आई हमारे पास क्या पाँच ए स्क्वायर, पाँच ए स्क्वायर और गुने में आर, आर हमारे पास कितना है चार ओम है, तो चार ओम लिखेंगे और गुने में समय एक सेकेंड तो एक लिख दो, तो बराबर में हम पाँच का स्क्वायर कितना होगा पच्चीस एम्पियर हो जाएगा और गुने में चार ओम हो जाएगा और गुने में एक सेकेंड, पच्चीस चौका सौ, एक सौ हो जाएगा। अब ये हमारे पास ऊष्मा है, है ना, ऊष्मा का ऐसा मात्रा क्या होता है जूल होता है, तो जूल लगा दो, ये हमारे पास सौ जूल आंसर निकल करके आ गया। अब कोनो दिक्कत <clears throat> मतलब आपका जो है हम न्यूमेरिकल भी सॉल्व करते चल रहे हैं, ठीक है, ये आपने सॉल्व कर लिया। आगे बढ़ते हैं, आगे हमारे पास क्या है विद्युत शक्ति, है ना, जिसे पी से हम दर्शाते हैं, पावर, है ना, इलेक्ट्रिक पावर। तो विद्युत शक्ति क्या कहता है, किसी विद्युत परिपथ में सेल द्वारा आर प्रतिरोध, किसी विद्युत परिपथ में सेल द्वारा या फिर बैटरी द्वारा आर प्रतिरोध में, है ना, धारा को निरंतर प्रवाहित करने में किए गए कार्य की दर को क्या कहते हैं, विद्युत शक्ति कहते हैं और इसे पी से दर्शाते हैं। इसका एसआई मात्रक क्या होता है, वाट होता है और इसका फॉर्मूला विद्युत शक्ति बराबर डब्ल्यू अपॉन टी होता है, ठीक है। डब्ल्यू हमारे पास वर्क यानी कार्य, टी हमारे पास समय है। आइए एक चीज और देखते हैं इसमें, अगर आपको इसका न्यूमेरिकल कहे सॉल्व करने के लिए तो कैसे सॉल्व करें। कोई विद्युत बल्ब 220 वोल्ट के जनित्र से संयोजित है, यदि बल्ब से जीरो दशमलव फाइव जीरो एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो बल्ब की शक्ति क्या है, बल्ब की शक्ति क्या है, पावर। तो देखो वो फॉर्मूला यहाँ पे नहीं यूज करेंगे जो पिछली पीछे पेज पे हम बताए हैं। यहाँ पे ये फॉर्मूला P बराबर वी आई, वी <clears throat> हमारे पास क्या होगा, विभव या विभवांतर, और I हमारे पास धारा। तो V का मान हमारे पास कितना है 220 वोल्ट है, है ना, किसी ने फोन किया था, V बराबर 220 वोल्ट है। अब हमारे पास क्या हो जाएगा, बल्ब से, अजीत ठाकुर भाई आराम करो बाद में उठाएंगे, जनित्र से संयोजित है, यदि बल्ब से जीरो दशमलव फाइव जीरो एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित, धारा मतलब आई बराबर हमारे पास क्या जीरो दशमलव फाइव जीरो एम्पियर, ओके। <clears throat> तो बल्ब की शक्ति ज्ञात करें यानी P बराबर ज्ञात, P बराबर क्या है V I, V into I है, तो V हमारे पास 220 वोल्ट गुने में पचास सॉरी जीरो दशमलव फाइव जीरो, ठीक है, यही हमारे पास है। तो मेरे भाई देखो 220 गुने में दशमलव हटाएंगे तो दशमलव के बदले हम इसे ऐसे लिख सकते हैं पाँच बटा सीधा दस, ठीक है, क्योंकि दशमलव के बाद जीरो का कोई वैल्यू नहीं है, तो पाँच बटा दस है, दशमलव हटेगा, दशमलव एक संख्या तो एक जीरो, जीरो से जीरो कैंसिल, बाईस पंचे कितना होगा एक सौ दस, है ना। तो P यानी पावर, पावर का एसआई मात्रक लगाना पड़ेगा, कितना होता है पावर यानी वाट होता है, क्या होता है वाट होता है, क्या होता है वाट। देखो शक्ति यानी पावर, पावर का ऐसा मतलब क्या होता है वाट होता है। और याद रखना कि ये इसका छोटा मात्रक हुआ, बड़ा मात्रक होता है किलो वाट, क्या होता है किलो वाट, पीछे हमने लिखा था शायद, यानी ऐसा ही मात्रक वाट होता है, क्या होता है वाट, और इसका बड़ा मात्रक होता है किलो वाट, क्या होता है किलो वाट। ओके, आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास है विद्युत ऊर्जा। विद्युत ऊर्जा क्या है? शक्ति तथा समय के गुणन गुणनखंड को विद्युत ऊर्जा कहते हैं। विद्युत ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा कहता है कि शक्ति मतलब पावर एवं समय के गुणनखंड यानी टी के गुणनखंड को विद्युत ऊर्जा कहते हैं। ठीक है, ये आपने समझ लिया। आगे बढ़ते हैं, अब हम समझेंगे कि प्रतिरोध का समांतर क्रम क्या है और श्रेणी क्रम क्या है। ठीक है, तो समांतर क्रम और श्रेणी क्रम दोनों को समझ लेते हैं, क्योंकि जब हम पेज के प्रश्न, अभ्यास के प्रश्न जब हम सॉल्व करेंगे तो उसमें ये जरूरत आएगा। ठीक है, <clears throat> तो प्रतिरोध का समांतर क्रम का संयोजन ये आपके बुक में दिए गए हैं। समांतर क्रम में संयोजन क्या होता है कि धारा जो होता है ना अलग अलग तरीके से भेजते हैं, प्रतिरोध भी अलग अलग जाते हैं समांतर क्रम में। हमारे घर में जो लाइट, जो इलेक्ट्रीशियन होते हैं वो कनेक्शन करते हैं, वो किस क्रम में जोड़ते हैं? समांतर क्रम में ही करते हैं। हमारे घर में जो इलेक्ट्रीशियन लोग जो होते हैं काम करते हैं वो समांतर क्रम में ही बल्ब को जोड़ते रहते हैं या पंखा को जोड़ते हैं। ठीक है, अगर श्रेणी क्रम में जोड़ दिया, कोई भी एक चीज हम बंद कर देंगे तो सारा चीज बंद हो जाएगा, श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो, समझ रहे हैं ना। लेकिन समांतर क्रम में जोड़ते हैं तो अगर पंखा बंद कर रहे हैं तो पंखे बंद रहेगा, दूसरा चीज लाइट नहीं ऑफ हो जाएगा। लेकिन श्रेणी क्रम में जोड़ देंगे तो पंखा बंद, तो लाइटो ऑफ, टीवीओ ऑफ, सब फ्रिज व्रिज सब बंद हो जाएगा। ठीक है, इसलिए घर में क्या होता है समांतर क्रम में ही वायरिंग की जाती है। समांतर क्रम में क्या होता है कि पंखा के लिए अलग से सब कुछ लगता है, है ना, बल्ब के लिए अलग से लगता है। लेकिन श्रेणी क्रम में एगो तार उसमें, एगो तार इसमें ऐसे कनेक्ट कर करके जाता है, और जहाँ मेन कनेक्शन वो दुइयो गो तार पहुंचेगा। जैसे दू गो बल्ब है तो एगो होल्डर वाला भाग रहेगा वो एगो मेन में जाएगा, आ ई होल्डर वाला भाग जो रहेगा वो दूसरे में जोड़ देगा, दूसरे बल्ब में जोड़ देगा, ऐसे होता है। जैसे दू गो बल्ब होता है, अभी छोड़ो, ये हम समांतर क्रम समझा रहे हैं ना। समांतर क्रम क्या होता है मेरे भाई, है ना, प्रतिरोध का समांतर क्रम संयोजन कहता है कि तीन प्रतिरोध, यहां से हम हल कर रहे हैं कि तीन प्रतिरोध समांतर क्रम में चित्रानुसार जुड़ी है। प्रतिरोध हम जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, ये परिपथ है, ठीक है, जिसमें देखो R R one, R two, R three, तो ये तीन प्रतिरोध हमारे साथ जुड़ी हुई है, ठीक है, तीन प्रतिरोध जुड़ी है, तो तीन प्रतिरोध समांतर क्रम में चित्रानुसार जुड़ी है। माना, एक मिनट बंद किया, माना R one, R two, R three है ना, मतलब प्रतिरोध एक, प्रतिरोध दो, प्रतिरोध तीन पर विद्युत धारा, भाई प्रतिरोध जहां जहां होगा उसमें विद्युत धारा भी जाएगा, तो R one, R two, R three पर विद्युत धारा वन, विद्युत धारा टू, विद्युत धारा थ्री, सभी में अलग अलग धारा जाएंगे, है ना। तो R one, R two, R three पर विद्युत धारा I one, I two, I three है। जब है इसलिए क्या होगा, विद्युत विभव जो होगा वो नियत रहेगा, विद्युत विभव जो होगा वो क्या होगा, नियत रहेगा, ठीक है, क्योंकि प्रतिरोध अलग अलग, यहाँ पे तीन चार भी प्रतिरोध हो सकते, पांच भी प्रतिरोध ले सकते हैं, तो जितनी प्रतिरोध रहेगा उतनी धारा जाएंगी, ठीक है, लेकिन इसमें विभव जो होगा वो नियत रहेगा, ठीक है, इस बात को याद रखना, तो विभव नियत रहेगा। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, तो यहाँ से हम लिखेंगे ओम के नियम से, है ना, ओम के नियम से, नियम से, ओम के नियम से क्या होता है, V बराबर क्या होता है, सूत्र I R होता है, V बराबर क्या होता है, I R होता है, ठीक है। तो हम देख रहे हैं I तो है, R भी है, है ना, भी हमारे पास सबका नियत है, एक जैसा है, है ना। तो अगर हम, और यहाँ पे धारा है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्या दिक्कत है, अगर हम इसमें अगर मल्टीप्लाई करें, मान लो कि इसके नीचे एक छिपा रहता है, है ना, आई को इधर जाने दे और भी को उधर जाने दे, तो कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत तो या फिर ऐसे लिख सकते हैं आई बराबर इधर रखेगा तो आर इधर जाएगा। तो अगर आप देखोगे कि मान लो कि आर गुना में है तो आई को इधर रहने देते हैं, बराबर भी बटे क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, यानी आई बराबर यानी धारा बराबर क्या होता है, भी बटे आर होता है। तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं कि v बराबर आई, वी बराबर सॉरी आई बराबर, ये ये जो एम एस वर्ड में ना हमें बहुत दिक्कत होता है मिटाने में, समझ रहे हैं, आ, क्या किस चीज़ में नोट फाइव में पढ़ाते तो हाथे से मिट जाता है, इसमें सेलेक्ट करना पड़ता है, बड़ी दिक्कत होता है। यानी इसको हम लिख सकते हैं कि I बराबर जो है V बट्टा आर, ठीक है, I बराबर V बट्टा आर है। अब यहाँ पे देखेंगे I one, I two, I three है, R one, R two, R three है, सबका अलग अलग है। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, हम यहाँ पे लिख सकते हैं इसलिए इसलिए I one I one बराबर क्या हो जाएगा, I one. तो V जो हमारे पास सबका विभव जो सबका नियत है, सब एक ही जैसा है विभव, तो V रहेगा, है ना, और बटे में आर वन हो जाएगा। उसी तरीके से अब I यानी धारा टू निकालेंगे तो V तो सबका एक ही है, है ना, विद्युत विभव नियत है, है ना, और are to हो जाएगा। जैसे कि I one है ना, तो V बटा आर वन, आई टू तो V बटा आर टू। अब I three लिखेंगे तो V बटा आर थ्री लिखेंगे, है ना। तो हम यहाँ पे दिख रहा है ना, अब I three लिखेंगे ना तो क्या लिखेंगे, V बटा में आर थ्री. ये मैंने लिख दिया, ये सब हमने लिख दिया। अब यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत मेरे भाई। अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, अब यहाँ पे लिख सकते हैं, यहाँ पे आपको क्या नजर आ रहा है, यहाँ पे x है, कुछ भी मान सकते हो, यहाँ पे y है। तो और x y में कुल लगने वाली धारा आप ज्ञात करेंगे, है ना। X और y में कुल लगने वाली धारा, x और y में कुल लगने वाली धारा, लगने वाली धारा, धारा बोले तो I है ना, तो कुल धारा मतलब सबका योग है ना, तो योग मतलब जोड़ देंगे तो मतलब धारा बोले तो I one plus में आई टू है ना, आ प्लस में I three, कुल धारा हो गया। तो I बराबर क्या होता है भाई, I बराबर V बटा आर, तो हम यहाँ पे लिख देंगे V बटा आर, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। और यहाँ से हम क्या करेंगे, I one कितना है, I one V बटा आर वन है, अब प्लस में आई टू कितना है, यानी धारा टू क्या है, V बटा आर टू है, तो हम लिख देंगे V बटा आर टू। अब प्लस में I three कितना है, I three V बटा आर थ्री है, तो V बटा आर थ्री लिख देंगे, हमने लिख दिया। अब यहाँ से क्या करेंगे, इसमें कॉमन लेने वाला जो होगा वो हम कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ से क्या करते हैं, V बटा में आर ले लेंगे और बराबर इसमें कॉमन हो जाएगा V, V common ले लेंगे तो ऊपर तो V निकल जाएगा तो वन रह जाएगा ऊपर, और ये हो जाएगा वन बटा आर वन प्लस में वन बटा में are to और प्लस में वन बटा में आर थ्री, ये आ जाएंगे। अब यहाँ पे कटने वाला है क्या, V से V cut जाएगा, ये V से V cut जाएगा, काट दो तो वन बटा में आर बचेगा, वन बटा आर बराबर क्या हो जाएगा, वन बटे में आर वन आ प्लस में वन बटे में are to आ प्लस में वन बटे में आर थ्री, ये आ गया। ये हमारे पास एक फॉर्मूला प्राप्त हो गया। जब हम समांतर क्रम पर एक न्यूमेरिकल जब सॉल्व करेंगे तो ये फॉर्मूला का यूज होगा। मान लो कि अगर प्रतिरोध और बढ़ाने का मन होता यहाँ से, मान लो, है ना, इस तरीके से, ओके, प्रतिरोध और बढ़ाने का मन होता तो ये हो जाएगा आर, जैसे आर <clears throat> नीचे बढ़ा देते हैं, ऊपर बढ़ गया ना तो तीन तक है, आर चार हो जाता तो फिर विद्युत धारा भी हो जाता बढ़ता, जितना बढ़ा सकते हैं, जैसे यहाँ पे R one R two R three है, है ना, तो प्रतिरोध बढ़ा रहे हैं, प्रतिरोध हो सकता है आर फोर तक जाए, आर फाइव तक जाए, आर सिक्स तक जाए, है ना। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम इसको बढ़ाते रहते हैं। तो यही हमको लाना था, ये हमारे पास आंसर आ गया। तो आपने देखते हैं, चलो आगे हम समझते हैं मेरे भाई। ओके, यहाँ पे क्या कहता है, श्रेणी क्रम संयोजन। तो श्रेणी क्रम में संयोजन समझ लेते हैं। श्रेणी क्रम में क्या होगा, जितने भी प्रतिरोध जुड़ेंगे सब एक लाइन में ही जुड़ेंगे। देखो यहाँ पे एक लाइन में था, लेकिन समांतर क्रम कुछ इस तरीके से जुड़ा था, ठीक है, अलग अलग करके, लेकिन इसमें क्या एक लाइन में होंगे श्रेणी क्रम में, ठीक है। तो श्रेणी क्रम क्या है देखिए, देख लेते हैं। प्रतिरोधों का श्रेणी क्रम संयोजन, तीन प्रतिरोध श्रेणी क्रम में चित्रानुसार जुड़ी है। तीन के जगह पे आप चार भी ले सकते हैं, पांचवी प्रतिरोध दर्शा कोई दिक्कत नहीं, उसी अकॉर्डिंग जो होता है ना सब हमारा सूत्र बढ़ जाता है। तो तीन प्रतिरोध श्रेणी क्रम में चित्रानुसार जुड़ी है। माना मान लेते हैं कि R one R two R three, तो R one R two R three पर विद्युत विभव, विद्युत विभव जो होगा V one V two V three है। सभी प्रतिरोध का विद्युत विभव यहाँ पे अलग अलग होंगे, ठीक है, लेकिन विद्युत धारा जो होंगे वो नियत रहेंगे। ये देखो यहाँ पे धारा नियत रहेंगे, अलग अलग नहीं रहेंगे, तो इसलिए हम लिख देंगे विद्युत धारा जो है वो नियत रहेगा। क्लियर, ये आपने समझ लिया। अब हम क्या करेंगे, ओम के नियम से चलेंगे, लिखेंगे ओम के नियम से, नियम से। तो ओम के नियम से हम क्या लिख सकते हैं भाई, ओम के नियम सूत्र कहता है V बराबर I R, V बराबर I R. तो V हमारे पास क्या है, V one V two V three R one R two R three है ना, कोई दिक्कत नहीं, V बराबर I R हमारे पास सूत्र आ गया। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, सबसे पहले V1 ज्ञात करेंगे तो क्या होगा हमारे पास, है ना, चलो निकाल लेते हैं। V1 बराबर क्या होगा, I, I तो सभी में नियत है, सब में विद्युत धारा एक ही जैसा है, है ना, सबका एक ही है, तो I रहेगा और ये हो जाएगा R1। V2 निकालेंगे तो ये हो जाएगा I R2, V3 ज्ञात करेंगे तो ये हो जाएगा I R three, ये हमारे पास आ गया, है ना। अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, लिखेंगे क्या, विद्युत धारा, है ना, लिखेंगे विद्युत धारा का कुल संयोजन, है ना। क्या लिखेंगे मेरे भाई, एक मिनट, अब यहां से लिखेंगे, अब ये V1 V2 है विभव, है ना, तो हम लिखेंगे विद्युत परिपथ में कुल विभव, है ना, या फिर कुल विभव ऐसे लिख सकते हैं, कुल विभव, विभव का संयोजन, संयोजन, ठीक है, कुल विभव का संयोजन। तो कुल विभव का संयोजन मतलब जोड़ करना है आपको, तो जनवे करते V बराबर क्या हो जाएगा, V1 प्लस में V2 और प्लस में V3, कुल संयोजन। V बराबर सूत्र क्या है, I R है। अब बराबर V1 क्या है, V1 का है I R one plus में V2 का क्या है I R to, और प्लस में V3 का क्या है I R three, ये आ गया। इसमें कॉमन क्या लेंगे, I R है तो I R common लेंगे, आई आई कॉमन लेंगे तो आर वन प्लस में are to और प्लस में आर थ्री, ये हो जाएंगे। अब देखो आई से आई कैंसिल, तो आर बराबर हमारे पास क्या है आर वन प्लस में are to और प्लस में आर थ्री, ये आ गया हमारे पास। यही हमको लाना था श्रेणी क्रम में, ठीक है। श्रेणी क्रम का इस तरीके का फॉर्मूला बनता है। जब हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो आपको बताएंगे पेज के प्रश्न के न्यूमेरिकल सब, ठीक है। तो I hope कि ये सारे के सारे चीज़ समझ गए होंगे। इसी के साथ इस चैप्टर को यहीं पे समाप्त करते हैं। जो भी मेन मेन टॉपिक था, जो भी चीज़ था, हमने बता दिया। एग्जाम में इससे ज़्यादा आता नहीं है, ठीक है। आलतू फालतू पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मिलेंगे अगली video में, तब तक के लिए।